हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 के लिए जो गणित का पेपर वायरल किया गया है, यहाँ पे इसका संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें कि चाहे आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो, चाहे लघु उत्तरीय प्रश्न हो, चाहे बहुविकल्पी प्रश्न हो, संपूर्ण हल देखने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और आप 26 फरवरी के रात को भी इस पेपर का हल देख के चले जाते हैं तो आप दूसरे छात्रों की तुलना में आपके गणित में बहुत बढ़िया नंबर आने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि यूपी बोर्ड के द्वारा जितने भी पेपर वायरल किए गए हैं, आपके प्रत्येक पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन आपके जो होते हैं इसी पेपर में से देखने के लिए मिलते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स देखिए, आपको जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो यहाँ पे समय दिया रहता है। समय आपका रहेगा कि तीन घंटा पंद्रह मिनट में आपको गणित का पेपर संपूर्ण हल करना रहेगा। आपको जो पूर्णांक रहेगा टोटल ये सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है। आपको कुछ निर्देश दिए जाते हैं, जो निर्देश यहाँ पे बताने वाले हैं यही निर्देश सेम टू सेम आपको गणित के पेपर में 27 फरवरी के पेपर में, ठीक है, 27 फरवरी को आपका जो गणित का पेपर उसमें सेम टू सेम यही निर्देश देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, प्रारंभ के जो 15 मिनट रहेगा आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है कि आप 15 मिनट तक इस प्रश्न पत्र को पढ़िएगा। फिर इसके बाद सामान्य कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसे आपको बता देते हैं। पहला निर्देश आपका है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। दूसरा निर्देश आपका है कि इस प्रश्न पत्र के दो खंड होंगे। देखिए, इसमें जो होता है खंड अ होगा जिसमें 20 अंक का 20 प्रश्न बहुविकल्पी के रूप में रहेगा, जिनका उत्तर आप सभी को ओ एम आर सीट पर देना रहेगा, ठीक है। अगला देखिए कि ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे आपको काटना नहीं है, न उस पर इरेजर का प्रयोग करना है, न वाइटनर का प्रयोग करना है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए कि दूसरा खंड जो होगा, खंड ब जो होगा, इसमें 50 अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेगा। आपका अगला निर्देश जो है कि इस खंड में कुल टोटल कितने प्रश्न रहेंगे, टोटल पाँच प्रश्न होने वाले हैं, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्टता लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड करने आपको हैं, तो प्रत्येक खंड को ध्यान से पढ़ के ही प्रश्न को हल कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला है कि प्रश्नों के अंकों उनके सम्मुख अंकित किए गए हैं। प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए और अंत तक करते जाइए, उस प्रश्न उस पर समय नष्ट मत कीजिए, यानी जिस प्रश्न का आंसर आपको नहीं आ रहा तो उस पर समय नष्ट नहीं करना, अगले प्रश्न को करना है। ये कुछ निर्देश थे जिस जो आपको सेम टू सेम आपके बोर्ड के एग्जाम में 27 फरवरी को देखने के लिए मिलेगा।
अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ। खंड अ में आपको टोटल 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, लेकिन आपको सभी प्रश्नों का एकदम डिटेल में समझाएंगे और साथ में आपको ट्रिक भी बताते चलेंगे कि किस प्रश्न को आप ट्रिक से चुटकियों में आप प्रश्नों को हल कर सकते हैं। ठीक है, देखिए आपके सामने पहला नंबर का जो सवाल स्टार्ट होता है, तो देखिए आप इस सवाल को कैसे हल करेंगे। किन्हीं दो संख्याओं का एलसीएम दिया है साठ, एचसीएफ दिया है तीन, एक संख्या बारह है तो दूसरी संख्या का रहा है ज्ञात करने के लिए, इसका आपके सामने ऑप्शन है। अब देखिए इस प्रश्न को लगाना रहेगा तो कैसे लगाएंगे। जब भी आपको एक संख्या देगा और एलसीएम एचसीएफ दिया रहे और दूसरी संख्या पूछे, तो देखिए इसका फार्मूला क्या होता है बता देते हैं आप सभी को। पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर देखिए क्या होता है एलसीएम गुणे एचसीएफ। ये फार्मूला होती है, इसे याद रखिएगा। ठीक है, पहली संख्या का मान दिया है बारह, तो पहली संख्या की जगह बारह रख लीजिए और दूसरी संख्या यहाँ लिख लीजिए, दूसरी संख्या। एलसीएम दिया है साठ तो साठ रखिए, गुणे एचसीएफ कितना दिया है तीन तो तीन रख लीजिए। दूसरी संख्या पूछ रहा है, दूसरी संख्या देखिए क्या होगा, दूसरी संख्या बराबर साठ गुणे तीन, ये गुणा बारह है तो बारह को पक्षांतर करेंगे बटा में बारह हो जाएगा। देखिए बारह के हम बारह, बारह पच्चीस साठ और पाँच देखिए पाँच के गुणा तीन में करेंगे पाँच तीन पंद्रह, इसका मतलब दूसरी संख्या कितना आया आपका पंद्रह आया। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं पंद्रह कहाँ पे दिया है, तो इसका सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसी प्रकार से जितने भी प्रश्न हैं आपको पूरा डिटेल में बताएंगे ना, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, सिर्फ इस पेपर को हल करके चले जाइए, आपको इसी में से मैक्सिमम सवाल 27 फरवरी के पेपर में देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि एक शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। देखिए शून्यतर परिमेय संख्या का मतलब क्या होता है कि जैसे दो हो गया, ठीक है, आपका क्या हुआ दो हुआ, ठीक है, दो ले लीजिए, तीन ले लीजिए, इस प्रकार से। और अपरिमेय संख्या का मतलब होता है कि करड़ी में दो, करड़ी में तीन, करड़ी में पाँच, ये सब अपरिमेय संख्या होता है। तो कह रहा है कि एक शून्यतर परिमेय संख्या एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होता है। तो देखिए आपका शून्यतर परिमेय संख्या दो लेते हैं, इसमें से कोई एक परिमेय संख्या गुणा कर लीजिए, मान लीजिए करड़ी दो लेते हैं, इसका गुणा कीजिए तो कितना जाए दो करड़ी में दो होगा। ये बताइए क्या है, एक अपरिमेय संख्या ही है। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा कि एक शून्यतर परिमेय संख्या होगा, एक अपरिमेय संख्या का जो गुणनफल होता है सदैव जो होता है आपका अपरिमेय संख्या होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न है कि तीसरा नंबर का, देखिए इसको आप कैसे लगाएंगे।
रेखा युग्म समीकरण यक्स प्लस दो वाई माइनस पाँच बराबर जीरो और चार एक्स प्लस आठ वाई माइनस बीस बराबर जीरो के हल आपको बताना है कि इसमें से इसका हल क्या होगा। अब इस प्रश्न को देखिए आप कैसे हल करेंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि पहले आपका समीकरण क्या है कि यक्स प्लस दो वाई माइनस पाँच बराबर जीरो, यह समीकरण नंबर मान लीजिए एक है, और इसके बाद चार एक्स प्लस आठ वाई माइनस बीस बराबर बीस जीरो समीकरण नंबर दो है। अब देखिए जब भी इस प्रकार से इसमें रेखा युग्म में आपका हल पूछे कि क्या होगा, इसमें अनुपात ज्ञात करना हो तो देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे ए वन का मान होता है, ये बी वन का मान होता है, ये सी वन का, ये ए टू का मान होता है, ये सी टू का मान होता है, ए यहाँ पे ए टू ये बी टू का होता है, ये सी टू का होता है। इसमें अनुपात ज्ञात कर लीजिए। देखिए एक बटा कितना होगा यहाँ पे चार होगा बराबर दो बटा कितना होगा आठ होगा बराबर माइनस पाँच बटा कितना होगा माइनस बीस हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक बटा के चार हुआ, दो एक दो चौको आठ हुआ, यानी कि एक बटा के चार हुआ। देखिए जीरो से जीरो कटेगा, पाँच के पाँच, पाँच चौको और माइनस माइनस कटेगा ना यहाँ पे, पाँच के पाँच, पाँच चौको बीस, यानी एक बटा के चार, यानी कि तीनों अनुपात क्या आ रहा है बराबर। जैसे ही तीनों अनुपात यहाँ पे बराबर आता है तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए जब इसके अनुपात जब आपके बराबर हो जाते हैं तो इसका जो हल होता है अपरिमित रूप से, अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। क्या होते हैं? अनेक हल। ठीक है, चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि अनेक हल कहाँ पे दिया है। तो यहाँ पे देखिए ये तो ऑप्शन होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। देखिए अपरिमित रूप से अनेक हल हल होगा तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो सवाल है कैसे लगाएंगे, चौथा नंबर का ध्यान दीजिए। यहाँ पे वह सबसे बड़ी संख्या जिससे 70 और 125 को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच बचता है और आठ प्राप्त होता है। इस प्रकार के सवाल जब भी आपको मिले तो देखिए आपको क्या करना है, पहले सत्तर लिखिएगा और 125 दिया तो 125 लिख लीजिएगा, और जो क्रमशः शेषफल बच रहा है तो क्रमशः इसमें से पाँच घटा दीजिएगा, इसमें से क्या कीजिएगा आठ घटा दीजिएगा। सत्तर में से पाँच घटाइएगा कितना होगा आपका, तो पैंसठ हो जाएगा, और 125 में से आठ घटेगा तो 117 हो जाएगा। देखिए इसका दो विधि, एक तो पूरा डिटेल में बता देते हैं कि पैंसठ। अब देखिए यहाँ पे पूछ रहा है वह बड़ी से बड़ी संख्या, जब बड़ी संख्या आपसे पूछे तो इसका मतलब होता है कि आपको एच सी एफ निकालना होता है। क्या निकालना होता है, एच सी एफ। तो पैंसठ लीजिए, पैंसठ का पहले गुणनखंड कीजिए, तो जब गुणनखंड करेंगे तो तेरह पाँच पैंसठ यानी पाँच गुणे तेरह हो जाएगा। अब देखिए एक सौ सत्रह है तो एक सौ सत्रह के कीजिए, ठीक है। तो देखिए इसका गुणनखंड करेंगे तेरह नौ एक सौ सत्रह मतलब तीन गुणे तीन गुणे तेरह हो जाएगा। एच सी एफ का मतलब देखिए क्या होता है, एच सी एफ का मतलब होता है कि जो दोनों में कॉमन होता है, तो ये दोनों में कॉमन आपका है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा तेरह। तो ऑप्शन में देखिए तेरह कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। देखिए ट्रिक में बस यही था आपका कि जैसे आपको पैंसठ आ रहा है, एक सौ सत्रह आ रहा है, तो ट्रिक बस आप यही लगा सकते थे यहाँ पे कि इसमें से एक ऐसी संख्या देखे होते कि जिसका भाग देने पर आपका पैंसठ भी कटता और एक सौ सत्रह भी कटता। तो यहाँ पे देखिए तेरह का ही भाग देने पर आपका एक सौ पैंसठ कटेगा और तेरह का ही भाग देने पर एक सौ सत्रह कटता है, ठीक है। यहाँ पे आप बिना इसको हल किए भी ये लगा सकते थे ना। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो क्वेश्चन है पांचवा नंबर का, देखिए इसे कैसे लगाएंगे कि तीन के प्रथम पांच गुणजों का योग बताना है। तब यहाँ पे देखिए तीन के प्रथम पांच गुणज लिखेंगे तो तीन के प्रथम पांच गुणज गुणज लिखेंगे तो मतलब क्या होता है कि तीन का पहाड़ा पांच बार पढ़ लीजिए। देखिए तीन के तीन, तीन दूना के छः, तितली के नौ, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, तो तीन के पांच प्रथम गुणज हो गए। इन सब का योग पूछ रहा है तो सभी को जोड़ लीजिए। देखिए तीन और छः नौ, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह और बारह तीस और पंद्रह पैंतालीस, कितना हो जाएगा, सभी को जोड़ेंगे तो पैंतालीस हो जाएगा। तो इसका जवाब कितना होगा आपका, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा कि तीन के प्रथम पांच गुणजों का जो योग होगा पैंतालीस होगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए आपके सामने छठा नंबर का सवाल है और देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। आपका सवाल है कि द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों पर विचार करना है। तो अब देखिए यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए हैं, जब ऑप्शन दिए हैं तो इसको हल कैसे करेंगे, तो चलिए आपको हल करके बताते हैं। इसलिए कि आपको कहें कि प्रत्येक क्वेश्चन को तो डिटेल में बताएंगे कि आपको किसी दूसरे की वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो देखिए यहाँ पे दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो है। अब क्या कीजिएगा कि इसको क्या कीजिएगा कि A x square plus B x plus C बराबर जीरो से तुलना कर लीजिएगा, ठीक है, तुलना कीजिएगा। जब तुलना करेंगे तो ए का मान हो जाएगा आपका दो, बी का मान हो जाएगा माइनस चार और सी का मान हो जाएगा तीन। अब क्या कीजिएगा, जब भी इस प्रकार से आपसे पूछे कि द्विघात समीकरण के बारे में कि कौन सा कथन सही है, मूल वास्तविक, देखिए यहाँ पे दिया मूल वास्तविक है नहीं है, तो आप यहाँ पे क्या कीजिएगा B square minus four A C निकालिएगा पहले। बी का मान दिया है माइनस चार का स्क्वायर माइनस चार गुणे ए का मान दिया है दो, सी का मान दिया है तीन। देखिए चार का स्क्वायर चार चौक को कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, माइनस ये चार दूना के आठ, आठ त्रिके चौबीस हो जाएगा और यहाँ से घटाएंगे तो माइनस आठ बचेगा। अब चलिए देखते हैं कि इसमें क्या क्या पूछा है। तो पहले देखिए कि ये ऑप्शन पढ़िए कि दिए गए समीकरण के विविक्तिकर शून्य से कम है, तो माइनस आठ आने का मतलब क्या हुआ कि इसका विविक्तिकर क्या हुआ, शून्य से कम हुआ, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। और ऑप्शन को पढ़ लेते हैं, समीकरण के मूल कोई मूल वास्तविक नहीं है। तो देखिए आपका ये जो आ रहा है कि B square minus four A C जो आ रहा है जीरो से कम आने का, देखिए जीरो से क्या है ये कम है, जब जीरो से कम आता है तो इसका मूल कोई वास्तविक नहीं होता है, तो इसका मतलब बी वाला ऑप्शन भी आपका क्या है, सही है। अगले ऑप्शन को पढ़ के देख लीजिए, समीकरण के विविक्तिकर शून्य है, जो कि शून्य आपको तो आया नहीं, कितना आया माइनस आठ आया, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन तो गलत है। समीकरण के मूल वास्तविक है तो आपका माइनस में आने का मतलब होता है कि मूल वास्तविक नहीं होता, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसका मतलब आपका जो ऑप्शन सही हो रहा है ए सही हो रहा है और बी सही हो रहा है। तो देखिए निम्न में से सही उत्तर का चयन करना है। तो चलिए आपको ऑप्शन देखते हैं। अब देखिए ऑप्शन दिया है तो आपका ए और बी सही था, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, फर्स्ट वाला, ठीक है, ए और बी सही है ऑप्शन में। अब देखिए आपके सामने सातवां नंबर का सवाल है कि ए ओ बी सी एक आयत है जिसके तीन शीर्ष ए दिया है जीरो कामा तीन, जीरो कामा तीन और पाँच कामा जीरो के इसके विकर्ण पूछ रहा है। तो देखिए अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल है। देखिए पहले नंबर आयत दिया है तो आप आयत बना लीजिएगा। चलिए यहाँ पे आयत बना लेते हैं एक, ये आपका मान लीजिए आयत हो गया। अब यहाँ पे नाम दे दीजिए ए ओ बी सी, जैसे क्रम से दिया है इसी क्रम से लिख लीजिएगा। ए का निर्देशांक दिया है जीरो कामा तीन, ओ का दिया है जीरो कामा तीन और यहाँ पे बी का दिया है पाँच कामा जीरो। अब देखिए यहाँ पे आपसे पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है विकर्ण। विकर्ण क्या होता है कि आमने सामने के दो शीर्ष को मिला लीजिए, तो इसको दोनों को आपस में मिलाएंगे। जब इन दोनों को मिलाएंगे आपस में, यही आपका क्या हो जाएगा विकर्ण, और ये हो जाएगा दो बिंदु ना, तो दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला लगाएंगे। तो आपको दो बिंदु के बीच की दूरी का पहले फार्मूला बता देते हैं, जिससे आपको ये फार्मूला याद रहे। दो बिंदु के बीच की दूरी, बीच की दूरी बराबर फार्मूला देखिए होता है करड़ी में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ए बी के बीच की दूरी निकालना है, तो देखिए ये यक्स वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है, रख के निकाल लीजिए। अब यहाँ पे मान रखिएगा यक्स वन का मान जीरो माइनस यक्स टू का मान पाँच है तो पाँच रख लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, प्लस वाई वन का मान तीन है और माइनस जीरो का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए ये माइनस पाँच बचेगा, माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस ये तीन का स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे हो जाएगा आपका पाँच का स्क्वायर पचास पच्चीस और तीन का स्क्वायर तितली के नौ। अब जोड़ लीजिए सबको, तो जोड़ेंगे आप तो कितना हो जाएगा चौंतीस। कितना हुआ, करोड़ी में चौंतीस हुआ। देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सेकेंड वाला ऑप्शन, थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, करोड़ी में चौंतीस। अब देखिए इसका ट्रिक क्या था, बट ट्रिक में आपको क्या करना था कि जब दो बिंदु के बीच की दूरी निकालना रहे तो देखिए यहाँ पे एक दिया है जीरो, यहाँ पे जीरो दिया है, तो आप क्या कीजिएगा सिर्फ करड़ी में करके पाँच का स्क्वायर कर लेते हैं पचास पच्चीस और तीन का स्क्वायर कर लेते तितली के नौ, और इन दोनों का आपस में जोड़ लेते चौंतीस हो जाता। एक लाइन में ये सवाल निकल सकता था, लेकिन आप सभी को पूरा डिटेल में समझा रहे हैं कि आप इस सवाल को बोर्ड के एग्जाम एकदम मिस्टेक मत कीजिएगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर देखिए आठवां नंबर का सवाल है। अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा, बहुत सिंपल ये भी सवाल है आपका। यदि समीकरण x square plus k x minus पाँच बटा के चार बराबर जीरो का एक मूल दिया है, एक बटा के दो है, तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखिए मूल देने का मतलब होता है कि यहाँ पे ये यक्स का मान दिया है, किसका मान दिया है, एक मूल देने का मतलब कि यक्स का मान एक बटा के दो है। आपको कुछ करना नहीं है सवाल में, बस सवाल में क्या करना है कि जहाँ पे यक्स वहाँ पे एक बटा के दो रख के इसको हल करना है। चलिए यहीं पे इसको हल कर देते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए आप कि यक्स के जगह पे कितना रखना है, यक्स के जगह पे एक बटा के दो रखना है, तो यहाँ पे एक बटा के दो रख लीजिए, स्क्वायर तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस चार गुणे यक्स की जगह पे एक बटा दो कर लीजिए, माइनस पाँच बटा के चार कर लीजिए, बराबर जीरो। यहाँ पे देखिए कितना है आपका के है ना, यहाँ पे के है तो के रखिए, चार कहाँ से आ जाएगा, के रहेगा, ठीक है। देखिए इसका स्क्वायर करेंगे एक और दो का स्क्वायर का चार है, प्लस इसका गुणा करेंगे तो के बटा के दो हो जाएगा, माइनस पाँच बटा के चार हो जाएगा और बराबर जीरो हो जाएगा। एक बटा के चार और माइनस पाँच बटा के चार को हल करेंगे, देखिए आपको अलग से हल करके बता दे रहे हैं। देखिए एक बटा के चार और माइनस पाँच बटा के चार को हल करेंगे तो देखिए हर क्या आपका बराबर है, ये घटेगा तो पाँच में से एक गया तो माइनस चार बटा के चार हो जाएगा, यानी कि इसको और इसको हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस चार बटा के चार होगा और प्लस के बटा के दो हो जाएगा और बराबर जीरो। देखिए चार से चार कट जाएगा, माइनस एक हो जाएगा, प्लस के बटा के दो बराबर जीरो। देखिए के बटा के दो माइनस एक को इधर पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस इधर के प्लस हो जाएगा। अब दो का तिरिया गुणा कर लीजिए तो के बराबर क्या हो जाएगा, दो के एक में गुणा करेंगे दो हो जाएगा। इसका मतलब के का मान कितना हुआ आपका, तो के का मान आया दो, इसका सही जब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए आप नौ नंबर का कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं, तो देखिए आपको बता देते हैं, इसे याद भी रखिएगा कि दो त्रिभुज समरूप होने का जो कंडीशन होता है क्या होता है कि यदि इनके संगत कोण बराबर हो तो ये भी ऑप्शन सही है, इनकी संगत भुजाएँ एक ही अनुपात में होती है तो इस, ये भी ऑप्शन सही है। तो इसका मतलब सेकेंड थर्ड वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनके संगत कोण बराबर होना चाहिए, उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होना चाहिए, तभी वो जाके दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, थर्ड वाला सही हो जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल दसवां नंबर का देखिए, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यदि एक समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण सी नब्बे अंश, एसी बराबर तीन सेंटीमीटर और बीसी बराबर चार सेंटीमीटर, तो बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप ज्ञात करना है आपको। देखिए इस सवाल को आप कितना सिंपल तरीका से लगाएंगे, चलिए यहीं पे आपको लगा के बता देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहले एक समकोण त्रिभुज बनाना है, तो चलिए यहाँ पे समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। देखिए ये है आपका एक समकोण त्रिभुज, इसका नाम देखिए सी दिया है नब्बे अंश ना, तो सी को यहाँ पे लीजिएगा और ए और बी को यहाँ पे ले लीजिएगा। इसका मतलब ये नब्बे अंश को हो गया। यहाँ पे ए सी का मान दिया है तीन, तो देखिए ए सी ये है तो तीन हो गया, बी सी कितना है चार हो तो चार कर लीजिए। बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की मान ज्ञात करना, यानी कि इसका, तो यहाँ से माध्यिका डी डाल दीजिए। पहले क्या करते हैं कि हम ए बी ज्ञात करते हैं, क्या ज्ञात करेंगे ए बी। देखिए समकोण त्रिभुज में आपको क्या लगेगा, पाइथागोरस प्रमेय। तो देखिए ए बी का जो स्क्वायर होता है, क्या होता है, ए बी का जो ये स्क्वायर होता है ये आधार और लंब का स्क्वायर के वर्ग के बराबर होता है। इसका मतलब तीन का स्क्वायर हो जाएगा और क्या होगा, चार का स्क्वायर के बराबर होगा। तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा। यहाँ ए बी का स्क्वायर हुआ, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार लगा रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए ए बी का स्क्वायर बराबर सोलह नौ कितना हो जाएगा पच्चीस। यहाँ से स्क्वायर हटाना तो दोनों पक्षों के क्या लेंगे, तो करड़ी ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए आप रूट ले लेते हैं या करड़ी लेते हैं तो करड़ी पच्चीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ ए बी क्या हो जाएगा, कड़ी पच्चीस का वर्गमूल आ जाएगा पाँच।
ठीक है। अब देखिए जो माध्यिका होता है यानी सी डी का जो मान होता है, बस यही आपको याद रखना है कि जो सी डी का ये मान होगा ये ए बी भुजा का आधा होता है। क्या होता है? ए बी भुजा का आधा होता है। ए बी आया है पाँच और बटा के दो कर लीजिए दो दशमलव पाँच। अब सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर में ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच। चलिए ऑप्शन में देखिए कि दो दशमलव पाँच कहाँ पे दिया है, तो ये फर्स्ट वाला इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका ग्यारह नंबर का सवाल है, यदि sine theta minus cos theta बराबर एक, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक नहीं होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, तभी जाके ये सवाल लग पाएगा। Sine theta minus cos theta बराबर जीरो है तो साइन पे फोर थीटा प्लस कास पे फोर थीटा का मान ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, आपको लगा के बताते हैं और समझाते हैं। यहाँ पे दिया है कि sine theta minus cos theta बराबर जीरो, तो आप साइन थीटा को पक्षांतर कर लीजिए। देखिए साइन थीटा कास थीटा को पक्षांतर करते हैं, जिसे माइनस है तो इधर आके प्लस हो जाएगा कास थीटा। अब क्या करें, कास थीटा को नीचे पक्षांतर कीजिए। देखिए साइन थीटा ये पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कास थीटा और बराबर यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो एक बचेगा। साइन थीटा अपन कास थीटा को क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, और टेन थीटा बराबर हुआ एक। अब बताइए कि टेन के रूप में किसका मान एक होता है, तो आप सभी को पता है कि टेन जो थीटा होता है, टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, एक होता है। अब टेन से टेन हटेगा तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा आपका, पैंतालीस अंश हो जाएगा, यानी थीटा का मान चला पैंतालीस अंश आपको। अब साइन पे फोर थीटा कास पे फोर थीटा इसका मान ज्ञात करना है, तो देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, साइन पे फोर थीटा प्लस कास पे फोर थीटा कर लीजिए। देखिए साइन थीटा का मान मतलब थीटा का पैंतालीस दिया तो यहाँ पैंतालीस रख लीजिए, फोर है तो फोर यहाँ पे पैंतालीस अंश रखिए, प्लस कास फोर है तो फोर कीजिए और थीटा का मान पैंतालीस है तो पैंतालीस अंश कर लीजिए। अब देखिए साइन पैंतालीस अंश का मान होता कितना है, तो साइन पैंतालीस अंश का मान होता है कि एक बटा के रूट में दो, चार घात है तो चार घात कर लीजिए, प्लस एक बटा कितना हो जाएगा, कास पैंतालीस अंश का मान भी एक बटा के रूट टू होता है, यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर, अरे चार घात है तो चार घात कर लीजिए, ठीक है, हो गया। अब देखिए एक पे चार घात का मान एक होगा और करड़ी दो पे चार घात का मान कितना होगा, तो करड़ी पे देखिए आपको बता देते हैं, करड़ी पे दो पे चार घात रहेगा तो इसका मतलब होता है करड़ी दो गुणे करड़ी दो गुणे करड़ी दो गुणे करड़ी दो, चार बार गुणा, इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे दो होगा और इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे तो दो होगा, तो दो दुना के कितना हो जाएगा चार। तो सीधा सीधा याद रखिए करड़ी दो पे चार घात का मान है तो चार आता है और इसी तरह यहाँ पे चार आ जाएगा। देखिए आपका हर बराबर है तो एक एक कितना हो जाएगा, दो बटा के चार हो जाएगा। अब इसको कटा के सिंपल कर लीजिए, देखिए दो एक दो, दो दुना के चार कितना होगा एक बटा के दो। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि एक बटा के दो दिया कहाँ पे है, तो ऑप्शन में देखिए आपका तीसरा वाला क्या हो जाएगा, सही जवाब इसका हो जाएगा, ठीक है।
आपके सामने अगला जो बारह नंबर का सवाल है, ये जितने भी आपको सवाल लगा रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट है, आप इन सभी सवालों को दो तीन बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए साइन टू ए बराबर टू साइन ए तब सत्य है जबकि ए का मान आपको बताना है कि इसमें ए का कितना मान लिया जाए कि आपका ये दोनों पक्ष आपका बराबर हो। देखिए इसको आप कैसे लगाएंगे, आपका एक तरीका तो ये है कि आप यहाँ पे जीरो अंश, पैंतालीस अंश, तीस अंश और साठ अंश मान रख के देखिए कि किस पे ये मान बराबर हो रहा है। एक तरीका आपको बताते हैं कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए। अब क्या करें, देखिए साइन टू ए का एक फार्मूला होता है, ये होता है two sine A into cos A होता है, ये फार्मूला होता है, बराबर टू साइन ए होता है। देखिए दो से दो आपका कट जाएगा, साइन ए से साइन ए कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा कास ए, यहाँ पे अब कट गया है तो यहाँ पे कितना बचेगा, एक बच जाएगा आपका। अब देखिए कास के रूप में बताइए कितना का मान एक होता है, तो कास जीरो अंश का मान क्या होता है, एक होता है, तो कास से कास हटेगा तो ए बराबर कितना हो जाएगा, जीरो अंश हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दूसरा तरीका आपको जो बता रहे थे क्या था कि यहाँ से आपको जीरो अंश इसमें रख के देखेंगे कि दोनों पक्षों का मान बराबर आ रहा है कि नहीं, जिस पे ये मान बराबर आ जाएगा तो सही हो जाएगा आंसर। चलिए आपको ये तरीका भी बता देते हैं कि जैसे ये आपको न फार्मूला भूल जाए तो ये विधि आप वहाँ पे लगा सकें। यहाँ पे क्या करना है कि साइन टू गुणे ए की जगह कितना रखना है, जीरो, तो जीरो अंश रख लीजिए, बराबर दो साइन ए की जगह जीरो अंश तो जीरो अंश रख के देखिए। देखिए साइन दो का जीरो में गुणा करेंगे तो जीरो होगा और टू साइन जीरो अंश। अब बताइए साइन जीरो अंश का मान कितना होता है, तो साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है, दो गुणे साइन जीरो अंश का मान जीरो, तो जीरो बराबर जीरो। तो आपका ये सिर्फ जीरो अंश पे ही ये दोनों मान बराबर होगा और किसी भी ये मान बराबर नहीं होगा, इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए आपके सामने जो अगला नंबर का सवाल है तेरह नंबर का, इसका इसको भी इंपॉर्टेंट कर लीजिए एकदम। यदि फोर टेन थीटा बराबर तीन है तो four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta बराबर होगा। अब इस सवाल को देखिए आप कैसे लगाएंगे, तो चलिए आपको बताते हैं और समझाते हैं कि इस सवाल को आपको कैसे लगाना है। देखिए यहाँ पे एक चीज़ दिया है आपका कि फोर टेन थीटा बराबर तीन है, तो यहाँ पे क्या करेंगे कि पहले यहाँ पे फोर टेन थीटा बराबर देखिए कितना है, तीन है, तो तीन रखिए, और टेन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, चार को पक्षांतर करेंगे तो तीन बटा के चार हो जाएगा। इसका मतलब हुआ कि टेन थीटा जहाँ पे रहेगा वहाँ पे तीन बटा के चार रख सकते हैं। अब देखिए इस सवाल को हल करना है तो कैसे हल करेंगे, तो देखिए four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta, ठीक। अब देखिए आप इसको चाहे तो पाइथागोरस प्रमेय लंब कर्ण आधार निकाल के साइन थीटा कास थीटा का मान निकाल के यहाँ पे इसको हल कर सकते हैं, या इसके अलावा क्या कर सकते हैं कि यहाँ से आप साइन देखिए टेन थीटा है तो यहाँ से कास कॉमन ले लीजिए, जब कास कॉमन लेंगे तो ये कास कॉमन ले लीजिए यहाँ से, जब कास कॉमन लेंगे आप देखिए यहाँ से जैसे ही कास कॉमन लेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा, फोर बचेगा। साइन थीटा है तो साइन थीटा इसके बटा में क्या हो जाएगा, कास थीटा हो जाएगा और माइनस यहाँ से कास बाहर निकल गया तो यहाँ पे एक बचेगा सिर्फ। इसी प्रकार से हर में भी वही काम करना है, कास कॉमन लेना है आपको, कास कॉमन लीजिए तो यहाँ पे फोर बचेगा, यहाँ पे साइन थीटा अपान यहाँ पे क्या हो जाएगा, जैसे ही कास कॉमन लेंगे तो साइन के नीचे कास आ जाएगा आपका कास थीटा, और यहाँ पे प्लस एक है तो प्लस एक कर लीजिए। देखिए कास से कास कट जाएगा, यहाँ पे देखिए आपका क्या होगा कि four sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा और माइनस एक upon four sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा और क्या प्लस एक। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, अब मान रख के हल कर लीजिए। देखिए फोर टेन थीटा का मान कितना है, टेन थीटा का मान तीन बटा के चार है, तो यहाँ पे तीन बटा के चार रख के हल कीजिए। देखिए तीन बटा के चार माइनस एक अपान फोर गुणे टेन थीटा का मान तीन बटा के चार, तीन बटा के चार और प्लस एक है तो प्लस एक कर लीजिए। देखिए चार से चार कट जाएगा, नीचे भी चार से चार कटेगा तो ऊपर बचेगा तीन माइनस एक बचेगा और नीचे तीन ए प्लस एक बचेगा। देखिए तीन में से एक जाएगा दो हो जाएगा, तीन एक कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। इसको कटा के सिंपल कर लीजिए। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार, आपका एक बटा के दो हो जाएगा। कितना हुआ आंसर, एक बटा के दो हुआ। इसका सही जवाब चलिए देखते हैं, एक बटा के दो दिया कहाँ पे, तो इसका तीसरा वाला क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इन सवालों को आपको लगाना था। देखिए अब चौदह नंबर के सवाल को यहाँ पे देखते हैं कि sec A plus tan A, अगले क्वेश्चन में वन माइनस साइन ए का मान होगा। ऑप्शन को ध्यान से देखिए और ऑप्शन को देखते हुए इस प्रश्न को लगाना रहता है। अब देखिए इस सवाल को आपको बताते हैं कि कैसे आप सवाल को लगाएंगे। तो पहले नंबर पर देखिए यहाँ पे क्या है आपका sec A plus tan A, अगले कोष्टक में क्या है वन माइनस साइन ए है। ठीक है, अब देखिए आप पहले क्या करेंगे, सेक ए को चेंज करेंगे। तो आप सभी को यह फार्मूला कई बार बता चुके हैं कि सेक ए को आप जो लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं, वन अपान कास ए लिख सकते हैं, प्लस इसी तरह टेन ए को क्या लिख सकते हैं, टेन ए को लिखा जाता है sine A upon cos A लिखा जाता है। कोष्टक बंद कर लीजिएगा, वन माइनस क्या हो जाएगा, ये साइन ए हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए हर बराबर है आपका, तो क्या हो जाएगा one plus sine A upon cos A हो जाएगा। यहाँ पे कोष्टक ये बंद हो जाएगा, अगले कोष्टक में वन माइनस साइन ए है। ठीक है, अब देखिए क्या करना है आपको, अंश का अंश में गुणा कर लीजिए। तो देखिए अंश का अंश में गुणा करेंगे तो एक वन प्लस ए, मतलब इस फार्मूले के रूप में आपको ये दिखाई दे रहा होगा ए प्लस बी, अगले कोष्टक में ए माइनस बी इस रूप में दिखाई दे रहा है, तो इसे आप क्या लिख सकते हैं, A square minus B square इस रूप में लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पे देखिए आपको यही चीज़ है, तो यहाँ पे एक का स्क्वायर एक हो जाएगा माइनस बी की जगह क्या है साइन है तो साइन स्क्वायर हो जाएगा अपान ये कास ए है तो कास ए हो जाएगा। ठीक है, यानी कि अंश का इसमें इसका गुणा करने के बाद ये हुआ है। अब देखिए one minus sine square A को क्या लिखा जाता है, तो आप सभी को पता है कि one minus sine square A को लिखा जाता है cos square A upon cos A.
ठीक है, कास स्क्वायर ए का मतलब कास को आप क्या कर सकते हैं, गुणा में दो बार लिख सकते हैं, इस प्रकार भी लिखा जाता है इसको, अपान कास ए लिख लेंगे इसे। देखिए कास ए से कास ए कटेगा तो यहाँ पे कितना बचेगा आपका, कास ए बचेगा। यहाँ पे आपका कितना आया, कास ए। चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि कास ए कहाँ पे लिखा है, तो ऑप्शन देखिए ये आपका ये चौथा नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए पांचवा नंबर का जो सवाल है, ध्यान दीजिएगा, अरे सॉरी दोस्तों पंद्रह नंबर का सवाल देखिए। यदि त्रिज्या सात सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के त्रिज्य खंड का कोण दिया साठ अंश है तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल यहाँ पे पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे जब सवाल देखेंगे तो सवाल में इस सवाल को हल नहीं किया है, बस आपसे पूछा क्या है कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है। यहाँ पे देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला आपको बताते हैं और इसे याद भी रखिएगा। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है देखिए क्या होता है, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर ये होता है। देखिए यहाँ पे आपका त्रिज्या का मान और कोण का मान रख के सवाल को हल नहीं किया, बस आपको फार्मूला पूछा इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में देखेंगे तो इसको आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि pi r square theta upon तीन सौ साठ भी लिखा जा सकता है, इसलिए कि पाई आर स्क्वायर आर का थीटा में गुणा करेंगे तो पाई आर स्क्वायर थीटा बटा के तीन सौ साठ, इसका सही जवाब क्या होगा, पहले वाला नंबर का सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए आप सोलह नंबर के सवाल को ध्यान दीजिएगा। देखिए ये सवाल आपको कैसे लगाना है कि एक सुराही निम्नलिखित का संयोजन होता है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के लगाइए कि एक गोला और एक बेलन होगा, एक अर्धगोला और एक बेलन होगा, दो अर्धगोला या एक बेलन और एक शंकु होता है। देखिए आपको सुराही बना के बताते हैं कि देखिए ये क्या होता है कि इस प्रकार से होता है और यहाँ से ऐसे ये क्या होता है कि इस प्रकार से ये होता है। ऊपर वाला भाग देखेंगे तो ये क्या होता है आपका बेलन के आकार का होता है और ये नीचे का जो भाग होता है गोला, गोले के आकार का होता है। तो इसका मतलब एक बेलन होता है, इसमें एक गोला होता है। इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा कि इसमें एक गोला और एक बेलन होता है। यानी सुराही के जो आकार होता है उसका संयोजन जो होता है एक गोला और एक बेलन से मिलकर बना होता है। इसका सही जवाब फर्स्ट वाला हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर का सवाल, एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्याओं का माध्य आपको बताना है कि इसका माध्य क्या होगा। इसका देखिए माध्य आप कैसे बताएंगे, तो पहले आप एक से लेकर दस तक जो धनात्मक विषम संख्या है उसका पहले लिखिए कि एक से दस तक के विषम संख्या कौन सा होगा। तो इसके बीच में देखिए एक होता है, तीन होगा, पाँच, सात और नौ होगा, यही होगा। माध्य बराबर क्या होता है कि देखिए आपको फार्मूला एक बार बता देते हैं, सभी पदों का योग, सभी पदों का योग अपान पदों की संख्या, पदों की संख्या, ठीक है। सभी पदों का योग मतलब सबको जोड़ लीजिए, एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ, सभी को जोड़ेंगे अपान पदों की संख्या मतलब देखिए गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच गए तो यहाँ पे पाँच हो जाएगा। अब ऊपर जोड़ लीजिए देखिए तीन एक चार तो पाँच नौ हो जाएगा, नौ सात सोलह और नौ पच्चीस, कितना हो जाएगा पच्चीस अपान पाँच, पाँच से पाँच के पाँच, पाँच हाँ पच्चीस, कितने बार में कटेगा पाँच बार में। इसका सही जवाब क्या होगा, चौथे नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपका अट्ठारह नंबर का सवाल क्या है कि आंकड़ों तेरह पंद्रह सोलह सत्रह उन्नीस बीस की माध्यिका आपको बताना है कि इसकी माध्यिका क्या होगा। ये एकदम सिंपल सा सवाल होता है। माध्यिका देखिए इसका बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। आपको क्या करना है कि इसको आरोही या अवरोही क्रम में पहले लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे जब एक सीरीज देखेंगे तो ये बढ़ते क्रम में लिखा गया है। और यहाँ पे जब आपको माध्यिका पूछे तो माध्यिका में क्या करते हैं कि आधा पहले गिनिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः संख्या दिया है, छः संख्या में से आधा इधर छोड़ दीजिएगा और आधा इधर छोड़ दीजिएगा, बीच में ये दो संख्या जो बच रहा है इन दोनों का योग करके क्या कीजिएगा कि सोलह प्लस सत्रह में योग करके बस दो का भाग दे दीजिएगा। तो देखिए सात और छः कितना हो जाएगा तेरह, दो एक तीन एक, मतलब तैंतीस बटा के दो हो जाएगा। कितना होगा तैंतीस बटा के दो हो जाएगा। तो इसका सही जवाब देखिए तैंतीस कहाँ पे दिया, तो तीसरा नंबर का सवाल सही हो जाएगा। जब भी माध्यिका पूछे तो आपको इसी प्रकार से सवाल लगाना है, और माध्य पूछे तो आपको जैसे अभी समझाए हैं तो उस प्रकार से माध्य को ऐसे लगाना रहता है और माध्यिका पूछे तो ऐसे सवाल को लगाना है। अगला सवाल उन्नीस नंबर का देखिए, यदि कुछ प्रेक्षणों का माध्य सत्ताईस तथा बहुलक पैंतालीस है तो माध्यिका होगी। यहाँ पे देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पे आपका फार्मूला बस एक होता है कि बहुलक बराबर बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, यह फार्मूला होता है। अब इसी पे आपको क्या करना है, हल करना है। बहुलक दिया है आपका पैंतालीस तो पैंतालीस कर लीजिए, तीन गुणे माध्यिका ज्ञात करना है तो माध्यिका यहाँ पे रहने दीजिए, माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है, माध्य दिया है सत्ताईस तो सत्ताईस कर लीजिए। यहाँ पे पैंतालीस है बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस इसका गुणा कर, कर लीजिए, दो सात चौदह, दो दूना चार एक पाँच। अब माइनस चौवन को पक्षांतर कीजिए, यहाँ पे पैंतालीस से माइनस पैंतालीस चौवन इधर आ गया तो प्लस हो जाएगा पैंतालीस चौवन, तीन गुणे माध्यिका। अब देखिए पैंतालीस में चौवन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा निन्यानवे होगा, बराबर तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका तीन को पक्षांतर कीजिएगा तो निन्यानवे, ये तीन बटा में आ जाएगा, तीन यहाँ पे हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा माध्यिका तीन से तीन से कितने बार में, तैंतीस बार में कटेगा, तो यहाँ पे हो जाएगा तैंतीस, ये हो जाएगा आपका माध्यिका। ठीक है, तो आपका माध्यिका कितना आया, तैंतीस। इसका सही जवाब देखिए तैंतीस, सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपके सामने, अगला नंबर का जो सवाल है बीसवां नंबर का, कि जब एक पासे को फेंका जाता है तो तीन से छोटी एक विषम संख्या आने की प्रायिकता पूछ रहा है। अब देखिए जब एक पासे को आप फेंकेंगे तो उसकी घटना घटने की जो संभावना होती है कितना हो सकता है, तो देखिए एक बार पासे को फेंकेंगे तो एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, पाँच या छः। एक पासे में छः ये इस प्रकार से अंक निर्धारित किए जाते हैं। तीन से छोटी आने, तीन से छोट, तीन से छोटी एक विषम संख्या आने की, देखिए तीन से छोटा एक विषम संख्या सिर्फ एक है, यानी कि इसकी घटना घटने की प्रायिकता कितना है, एक। और टोटल घटनाएं कितनी है तो गिनेंगे तो टोटल छः है, तो कितना हो जाएगा, एक बटा के छः हो जाएगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको प्रश्नों को जो बताए हैं आप इन प्रश्नों को जरूर ध्यान दीजिएगा। अब चलिए खंड ब के जितने भी सवाल है आपको हल कराते हैं। फ्रेंड्स देखिए आप इस मॉडल पेपर का, ठीक है, इस मॉडल पेपर का संपूर्ण हल आप जरूर करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, आपको बार बार ये चीज़ बता रहे हैं कि बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम सवाल जो होते हैं आपके जो यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया जाता है उसी में से पूछा जाता है। तो आपको यहाँ पे सभी सवाल हल कराएंगे। आप इस वीडियो को एक दो बार जरूर देख के ही इसको हल कर लीजिए और इसे हल करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, देखिए आपका पहला नंबर सवाल खंड ब का स्टार्ट होता है कि आपको पहले नंबर पर सभी खंड करना है और प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर का रहने वाला है। आपका देखिए क वाला सवाल क्या है कि स्पष्ट कीजिए कि तीन गुणे पाँच गुणे सात प्लस सात एक भाज्य संख्या है और क्यों है ये बताना है आपको। देखिए यहाँ पे आपका सवाल दिया है, आपको देखिए इसको हल कैसे करना है। तो देखिए तीन गुणे पाँच गुणे सात गुणे प्लस सात है। यहाँ पे देखिए इसको देखेंगे तो पूरा एक पद हो जाएगा, यहाँ पे दूसरा पद हो जाएगा। तो दोनों में देखिए यहाँ से सात और यहाँ से सात दोनों में कॉमन है तो सात कॉमन ले लीजिए। यहाँ बचेगा तीन गुणे पाँच प्लस यहाँ से सात बाहर निकल गया तो एक बचेगा। अब देखिए सात बाहर होने का मतलब क्या होगा कि इसमें यदि पूरी संख्या में यहाँ पे लिखेंगे कि अतः, यहाँ लिखिएगा अतः सात गुणे तीन गुणे पाँच प्लस वन में सात से भाग देने पर यह संख्या विभाज्य हो जाती है, हो जाएगी, हो जाएगी, ठीक है, हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि इस संख्या सात उभयनिष्ठ गुणनखंड है, उभयनिष्ठ गुणनखंड गुणनखंड है। इस प्रकार से आपको पूरा लाइन पहले यहाँ पे कॉमन लेके इस प्रकार से यदि आप लिखते हैं तभी जाके इस पे पूरा दो नंबर आपको मिलेगा। इसलिए कि आपको यहाँ पे पूछा क्यों है, यहाँ पे आपको कारण बताना पड़ेगा कि क्यों है। तो क्यों है कि यहाँ से सात आपका दोनों में से कॉमन है तो इसका मतलब सात से इसमें भाग देंगे तो पूरी संख्या सात से आपका कट जाएगा। यही आपका कारण आपको इस प्रकार से लिखना पड़ेगा, ठीक है। देखिए आपका अगला सवाल क्या है, ख वाला है। आप इसको कैसे क्या करेंगे कि काट थीटा बराबर सात बटा के आठ तो वन प्लस साइन थीटा अगले question one minus sine theta upon one plus cos theta अगले question one minus cos theta का मान निकालना। ये टोटल कितने नंबर का है, दो नंबर का है। और देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, ठीक है। बहुत सिंपल सा सवाल है, आपको सिंपल तरीका से सिखाएंगे, बस इसको आप जरूर देखिए। देखिए अभी तक आप मैथ में कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो इस पेपर को जरूर आप हल करके चले जाइए, आप मैक्सिमम सवाल बोर्ड के एग्जाम में करके आएंगे, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को आपको लगाना है तो लगाएंगे कैसे, तो यहाँ पे देखिए आपका दिया क्या है कि काट थीटा दिया है। क्या दिया है कि काट थीटा बराबर दिया है सात बटा के आठ दिया है। और आपको जो मान ज्ञात करना है, ज्ञात किसका करना है कि वन प्लस साइन थीटा, अगले कोष्टक में क्या है one minus sine theta upon one plus cos theta, अगले कोष्टक में क्या है वन माइनस कास थीटा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ बस ध्यान दीजिएगा, आप क्या करना है कि जब भी कोई फार्मूला यहाँ पे प्रयोग कीजिएगा तो उस फार्मूला को यहाँ पे दिखाते रहिएगा। अब देखिए यहाँ पे फार्मूला क्या है कि ए प्लस बी एक कोष्टक में, अगले कोष्टक में ए माइनस बी, इसे क्या लिख सकते हैं आप हैं A square minus B square लिखा जा सकता है। अब देखिए जब लिखा जा सकता है तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप कि देखिए एक क्वेश्चन में ए प्लस बी, एक क्वेश्चन में ए माइनस बी है, यानी एक का स्क्वायर एक हो जाएगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा होगा अपान। इसी तरह इसको क्या करेंगे, एक क्वेश्चन ए प्लस बी, एक क्वेश्चन ए माइनस बी, तो एक का स्क्वायर करेंगे एक माइनस कास का करेंगे तो कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब यहाँ पे फार्मूला देखिए कि चूंकि one minus sine square theta रहेगा तो उसे आप क्या लिख सकते हैं कास थीटा, और यदि आपको one minus cos square theta रहेगा तो उसे क्या लिख सकते हैं आप साइन थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। स्क्वायर में रहता है ना, ये स्क्वायर में रहेगा, इसको ध्यान दीजिएगा। चलिए आप यहाँ पे मान रख लेते हैं। देखिए one minus sine square theta की क्या लिख सकते हैं, कास स्क्वायर लिखा जा सकता है, cos square theta upon one minus cos square को क्या लिखा लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर लिख सकते हैं।
अब ध्यान दीजिए क्या करना है यहाँ पे कि कास्ट स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर है तो इससे आप लिखिएगा cos theta upon sine theta, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिएगा पूरे पे होल स्क्वायर, इसलिए कि इस पे भी स्क्वायर है यहाँ पे स्क्वायर है, तो इसको आप एक कोष्टक में करके होल स्क्वायर कर लेंगे। Cos theta upon sine theta को क्या लिख सकते हैं आप, काट थीटा, और यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए काट थीटा का मान यहाँ पे दिया है सात बटा के आठ, यहाँ पे लिखिए सात बटा के आठ, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे सात के स्क्वायर सात सत्ते उनचास हो जाएगा, आठ के स्क्वायर अट्ठा चौंसठ हो जाएगा, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे सवाल को लगाना था। तो इस सवाल को इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा जैसे बताए हैं। जितने भी फार्मूला का प्रयोग करते चले जाइएगा तो ब्लैक पेन से दाहिने साइड में आप कोष्टक बना के उन फार्मूलों को लिखते चले जाइएगा कि ये ये फार्मूला इसमें इस सवाल में प्रयोग किया गया है। ये भी सवाल आपका कितने नंबर का था, तो दो नंबर का था। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है ग, इस सवाल को देखिए आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे दिया है कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है कि संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात की करना है आपको। ये दो नंबर का है। बस एक चीज़ यहाँ पे कंसेप्ट सिखाएंगे, वो कंसेप्ट यदि आप सीख गए और जान गए तो आप आसानी से इस सवाल को लगा सकते हैं। बस आप यहाँ पे देखते रहिए। देखिए ये आपका सवाल है, तो यहाँ पे देखिए पहले लिखा है कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन, तो पहले आप क्या करते हैं कि घन की भुजा ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करेंगे, घन का आयतन का फार्मूला लगाइएगा। घन का आयतन, घन का आयतन का फार्मूला होता है भुजा पे तीन घात, भुजा पे तीन घात। तो घन का आयतन कितना दिया है, चौंसठ दिया है, तो चौंसठ रखेंगे यहाँ पे भुजा पे तीन घात हो जाएगा। अब लिखेंगे दोनों पक्षों का घनमूल लेने पर क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों का घनमूल लेने पर, ठीक है, घनमूल लेने पर। तो अब देखिए यहाँ पे घनमूल ले लीजिए चौंसठ, तो घनमूल में यहाँ तीन बनाना पड़ता है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा भुजा, तीन घात है तीन कर लीजिए। देखिए चौंसठ का घनमूल आप सभी को पता है कि चार होता है, और ये कितना हो जाएगा आपका भुजा हो जाएगा, यानी आपको भुजा पता चल गया ये है। अब यहाँ पे एक चीज़ बता ध्यान देना है कि संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है जिससे प्राप्त घनाभ। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, घनाभ। तो देखिए घनाभ में क्या होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि घनाभ में जो होता है आपकी लंबाई आता है, चौड़ाई आता है, ऊंचाई होता है। यहाँ पे देखिए जो लंबाई हो जाएगा घनाभ का, जो लंबाई होगा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो घनाभ की लंबाई होगा वो घन के जो दो भुजा है उसको योग करना है, संलग्न करना है, जोड़ना है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए एक भुजा चार है और दूसरी भुजा भी कितना है, चार है, तो चार चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। यानी कि इसकी लंबाई तो आठ सेंटीमीटर हो जाएगा, लेकिन चौड़ाई देखिए क्या रहेगा आपका, तो चौड़ाई रहेगा आपका, चौड़ाई सिर्फ चार सेंटीमीटर ही रहेगा। और ऊंचाई कितना रहेगा इसका, तो ऊंचाई भी आपका कितना रहेगा, चार सेंटीमीटर ही रहेगा। यानी कि आपका जो घनाभ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई जो होता है वो बराबर रहेगा, बस लंबाई में क्या होगा, घनाभ की लंबाई में आपका बदल जाएगा। क्यों बदलेगा कि यहाँ पे दिया है संलग्न करने पर, दो घनों का आपस में संलग्न करेंगे तो उसकी लंबाई क्या होगा, बदल जाएगा। तो एक घन की भुजा यदि चार है तो दूसरी घन की भुजा भी चार होगा, दोनों को चार चार जोड़ देंगे। अब देखिए यहाँ पे पूछ क्या रहा है कि प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है। यहाँ पे इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं। तो देखिए पहले यहाँ पे आपको बता देते हैं कि लंबाई को यल से दिखाते हैं, चौड़ाई को बी से और ऊंचाई को एच से दिखाते हैं। अब यहाँ पे घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना तो देखिए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फार्मूला क्या होता है, चलिए फार्मूला लिख देते हैं। ये होता है दो कोष्ठ में L B plus B H plus H L. ये फार्मूला आप सभी को याद हो गया होगा। यहाँ पे रख के हल करते हैं। देखिए दो कोष्ठ में यल का मान दिया है यहाँ पे आठ, तो आठ रखेंगे, आठ गुणे बी का मान चार है तो चार कर लीजिए, बी का मान चार है गुणे यहाँ पे चार हो जाएगा प्लस एच का मान चार है, यल का मान आठ है, बस हल कर लीजिए। देखिए दो कोष्ठ में देखिए आठ चौक को बत्तीस, आठ चौक को बत्तीस, ठीक है, चार चौक को सोलह, आठ चौक को बत्तीस। अब सबको जोड़ लीजिए, चलिए जोड़ के देखते हैं कितना होता है। दो, देखिए जोड़िए, देखिए दो छः दो आठ, आठ दो दस, तीन एक चार, चार तीन सात एक आठ, ठीक है अस्सी। और यहाँ पे कोष्टक के बाद कोई चिन्ह नहीं रहता तो गुणा को हो जाएगा। देखिए दो आठ है सोलह, एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। यानी घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा, जब दो घन के, जब दो घन को आपस में संलग्न करेंगे और जो घनाभ बनेगा तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होगा 160 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। इस प्रकार से आपको पूरे सवाल को लगाना था। तो जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगा के आइएगा तो आपको पूरे इस प्रश्न पे दो नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल जो आपका है, निम्न आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स जितने भी सवाल करा रहे हैं इन सवालों को आप एक दो बार जरूर हल कर लीजिए, ठीक है। इसको आप स्किप करके मत जाइएगा, आपको बार बार बोल रहे हैं कि पूरे वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। बहुत मेहनत करके सभी वीडियो को, मतलब सभी क्वेश्चन को करा रहे हैं, तो इसको एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। यही सब सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अभी तक कुछ भी मैथ में नहीं पढ़े हैं तो इस वीडियो को सिर्फ आप देख लीजिए, आप अच्छे नंबरों से बोर्ड के एग्जाम में पास होंगे।
अब देखिए यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया है, बारंबारता। इस तरह आप बोर्ड के एग्जाम में आपको सवाल मिलेगा तो आप इस सवाल को कैसे हल करेंगे। तो जैसे आपको सिखा रहे हैं इस प्रकार से इस सवाल को आप लगा लीजिएगा। देखिए पहले नंबर पे यहाँ पे लिखिएगा वर्ग अंतराल, क्या लिखना है आपको, वर्ग अंतराल लिखना है, अंतराल। फिर इसके बाद लिखिएगा यहाँ पे बारंबारता लिखिएगा, बारंबारता, ठीक है। अब स्केल से क्या कीजिएगा कि इस तरह आप लाइन खींचिएगा, ठीक है। देखिए पूरे सवाल को आपको अच्छे से बता रहे हैं, ठीक है, कि जैसे आप बोर्ड के एग्जाम में किसी प्रकार का आपको प्रॉब्लम ना हो। अब यहाँ पे देखिए कितना कितना दिया है, तो 10 से 20 दिया है, 20 से 30 दिया है, 30 से 40 दिया है और 40 से 50, मतलब जो यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया उसे ही लिख रहे हैं। 40 से 50 है, 50 से 60 है, 60 से 70 है, ठीक है। गिन लीजिए, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः है, एक दो तीन चार पाँच छः है, ठीक है। लिखते समय एक बार मिला लीजिएगा। देखिए यहाँ पे 2 है, 7 है, 12 है, 15 है, 8 है, 6 है, दो सात बारह, दो सात बारह, पंद्रह आठ छः, पंद्रह आठ छः, इस तरह मिला लीजिएगा। अब देखिए जब भी आपको माध्य ज्ञात करना पड़ेगा, वर्ग अंतराल देगा तो आपको मध्य बिंदु ज्ञात करना पड़ता है। तो यहाँ पे लिखिएगा मध्य बिंदु, मध्य, चलिए यहाँ पे लिख लीजिएगा, थोड़ा सही से लिखिएगा, मध्य बिंदु, मध्य बिंदु, ठीक है। अब मध्य बिंदु को यक्स से दिखाते हैं, यक्स बराबर होता है L one plus L two बटा के दो। एल वन का मान देखिए, इधर का जो मान होता है एल वन होता है और ये जो होता है एल टू होता है। अब स्केल से क्या कीजिएगा कि ऐसे बोर्ड के एग्जाम में खींच लीजिएगा चिन्ह, ठीक है, ठीक है। देखिए इस तरह बोर्ड के एग्जाम में खींचिएगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या कीजिएगा कि थोड़ा सा यहाँ से लाइन छोड़ के ऐसे खींच लीजिएगा, ठीक। इतना खींचने के बाद देखिए आपको क्या करना है, सिर्फ एक मान यहाँ पे दिखा दीजिएगा, L one plus L two मतलब दस प्लस बीस बटा के क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीस बटा के दो होगा ना, दस और बीस जोड़ेंगे तीस और भाग देंगे तो पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, देखिए आप बीस में से दस घटाएंगे दस आएगा, तीस में से बीस घटाएंगे दस, चालीस में, मतलब इसमें घटा के देख लीजिए दस दस का अंतर आएगा। एक बार इसको दिखाने के बाद आप क्या कीजिएगा, पंद्रह में दस जोड़ दीजिएगा क्रम से, जैसे बता रहे पंद्रह में दस जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, फिर पच्चीस में दस जोड़ दीजिएगा आपको हो जाएगा पैंतीस, जिससे आपको बार बार निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगा, दो जोड़ के दो का भाग देने की जरूरत नहीं पड़ेगा, सिर्फ एक बार दिखा दीजिएगा सब, फिर दस दस जोड़ते चले जाइएगा। इसमें दस जोड़ दीजिएगा पैंतालीस हो जाएगा, फिर दस जोड़ दीजिएगा पचपन हो जाएगा, फिर इसके बाद दस जोड़ दीजिएगा यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, दस जोड़ने के बाद पैंसठ हो जाएगा। इतना करने के बाद आप देखिए अगला स्टेप में आप क्या कीजिएगा, इस तरह फिर एक लाइन खींच लीजिएगा पूरे माथे तक, ठीक। अब खींचने के बाद देखिए अब आपको क्या करना है, अगला स्टेप देखिए यहाँ पे ये आपका बारंबारता को यफ से दिखाते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यफ गुणे यक्स ज्ञात करना पड़ेगा। इसका मतलब दो गुणे पंद्रह, यानी दो के गुणा पंद्रह में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह दूना के तीस हो जाएगा। और सात के गुणा पच्चीस में करिएगा तो पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर होता है। फिर बारह के गुणा पैंतीस में कीजिएगा तो कितना होता है, चार सौ बीस हो जाएगा। गुणा कर लीजिएगा ना, पंद्रह का पैंतालीस में गुणा कर लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, छः सौ पचहत्तर। और आठ के गुणा पचपन में कर लीजिएगा तो चार सौ चालीस। और छः के गुणा यहाँ पे पैंसठ में कीजिएगा तो देखिए छः पाँच तीस, छः छः का छत्तीस, तीन उनतालीस, यानी तीन सौ नब्बे हो जाएगा। अब देखिए इसमें फिर क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आप लाइन इस प्रकार से खींच लीजिएगा, ठीक। ये लाइन थोड़ा सा ध्यान से देख के खींचिएगा, बड़ा ना हो, ठीक है। अब यहाँ से सिग्मा एफ ज्ञात करेंगे। सिग्मा एफ का मतलब होता है इन सभी का योग। जब इन सभी को दो सात बारह पंद्रह आठ छः जोड़ेंगे तो आपका आएगा पचास, ठीक है। और यहाँ से सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करता है। सिग्मा एफ एक्स का मतलब होता है कि इन सभी को जोड़ेंगे, यानी तीस, एक सौ पचहत्तर, चार सौ बीस, छः सौ पचहत्तर, चार सौ बीस और तीन सौ नब्बे जोड़ लीजिएगा तो आपका आएगा दो हज़ार एक सौ तीस आ जाएगा। अब आपको क्या ज्ञात करना है, माध्य। तो देखिए माध्य बराबर आपका क्या होता है, फार्मूला। देखिए समांतर माध्य कहे या माध्य कहे, सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ आता है। अब सिग्मा एफ एक्स का मान कितना दिया है कि दो हज़ार एक सौ तीस बटा के पचास है। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे दो सौ तेरह बटा के पाँच, पाँच से कटा लीजिएगा, देखिए पाँच चौक को बीस, पाँच दुना के दस और पाँच छः का तीस, यानी कि बयालीस दशमलव छः आ जाएगा। इस प्रकार से लास्ट में आप क्या कीजिएगा, इसको घेर लीजिएगा और यहीं पे इसका आंसर इस तरह लिख लीजिएगा। तो जैसे बताएं इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में इस सवाल को एकदम डिटेल में हल कीजिएगा, आपका एक नंबर भी इस सवाल पे नहीं कटेगा और टीचर खुश हो के आपको नंबर देगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल ध्यान दीजिए, ये अब है आपका कि बिंदु माइनस चार कामा छः, बिंदु माइनस छः कामा दस और तीन कामा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। यानी कहने का मतलब कि ये वाला जो बिंदु है ए और बी को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जैसे बता रहे हैं इस तरह आप लगा के चले आइएगा। अब देखिए जैसे ये सवाल आपको लगाना है तो जैसे अंगिया लगाना, आप प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा, ठीक है। प्रश्नोत्तर संख्या मत लिखना भूलिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या आप लिख लीजिएगा, सिर्फ यहाँ पे सवाल बता रहे हैं। आप एक रेखा इस तरह खींचिएगा, यहाँ पे ए दीजिएगा, यहाँ पे बी दे दीजिएगा। देखिए ए और बी दिया है तो ए और बी दे दीजिएगा। यहाँ पे दिया माइनस छः कामा दस और दिया है तीन कामा माइनस आठ, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये बिंदु कहीं बीच में यहाँ पे पी एक बिंदु ले लीजिएगा और ये माइनस छः का माइनस चार कामा छः है तो माइनस चार कामा छः दिखा दीजिएगा। और देखिए किस अनुपात में विभाजित करता है, तो आप मान लीजिएगा कि इसको यम वन और यम टू के अनुपात में क्या कर रहा है, विभाजित कर रहा है, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे मान लीजिएगा कि माना माना, ठीक है। देखिए ये जो है माइनस चार कामा छः, ठीक है, माइनस चार कामा छः बिंदु बिंदु आपका क्या हुआ, ए वाला जो हुआ कि माइनस छः कामा दस तथा तथा बी तीन कामा माइनस आठ को आठ को यम वन अनुपाते यम टू में विभाजित करता है। बस इस तरह आपको मान लेना, मतलब जो ये लाइन पूछता है उसी को मानना है, विभाजित करता है, विभाजित करता है, इस तरह मान लेंगे आप। अब मानने के बाद देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे क्या कि अंतर्विभाजन का फार्मूला लगाएंगे, तो यहाँ पे लिखिएगा अंतर्विभाजन, अंतर्विभाजन। अब देखिए अंतर्विभाजन का फार्मूला क्या होता है कि यक्स कामा वाई बराबर होता है formula M one M one x two plus M two x one upon M one plus M two, दोनों का योग हो जाएगा comma M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. अंतर विभाजन का फार्मूला का ये होता है। अब बस जहाँ पे जो है मान रख लीजिए। देखिए मान कैसे रखेंगे, देखिए ये यक्स वन का मान मान लीजिएगा, ये वाई वन का, ये यक्स टू का, ये वाई टू का, ये यक्स है और ये वाई का मान है। जहाँ पे जो मान है वहाँ पे रख लीजिए। देखिए यहाँ पे कितना रखेंगे, माइनस चार का छः रखिएगा बराबर यम वन का मान कितना है, तो यम वन का मान यम वन है गुणे यक्स टू का मान कितना है, तो यक्स टू का मान तीन है तो तीन रख लीजिए प्लस यम टू का मान तो यम टू है, यक्स वन का मान माइनस छः है तो माइनस छः, देखिए माइनस रहेगा तो कोष्टक में रखिएगा इसे, ठीक है, M one plus M two कर लीजिए कामा यम वन का मान यम वन है, वाई टू का मान कितना है तो वाई टू का मान माइनस आठ है तो माइनस आठ रखिए प्लस एम टू का मान तो एम टू है गुणे वाई वन का मान दस है तो दस कर लीजिए upon M one plus M two कर लीजिए, M one plus M two कर लीजिए, ठीक है, कोष्टक बंद कर लीजिए। अब देखिए आपको क्या करना है कि देखिए जब ये हल करते हैं तो पूरे x का मान होता है, किसका मान होता है, ये वाला मान जो होता है x का होता है, ये मान y का होता है, और यहाँ पे ये x का मान है, ये y का। तो आप क्या करेंगे कि x से x का तुलना करेंगे, y का y का, तो आप सिर्फ एक एक तुलना करना रहता है, चाहे आप x का x के साथ तुलना कर लीजिएगा या y के साथ y से। तो हम क्या करते हैं, x का x के साथ तुलना करने पर यहाँ पर लिख देंगे दोनों पक्षों की तुलना करने पर क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों की तुलना करने पर, तुलना करने पर जैसे लगा रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तुलना करने पे लिखिएगा, जब तुलना करने पे लिखेंगे तो माइनस चार किसके बराबर हो जाएगा, ये होगा आपका एम वन तीन प्लस एम टू माइनस छः अपान M one plus M two. सिर्फ एक को ही तुलना करना रहता है, दूसरे को कोई ज़रूरत नहीं तुलना करने की। आपकी आवश्यकता होगा तब दोनों की तुलना, यक्स और वाई के दोनों की तुलना करके दिखा दीजिएगा। हम सिर्फ आपको एक के तुलना करके आपको बता रहे हैं। अब देखिए क्या होगा कि इसका गुणा तिर्यक कर लेंगे तो देखिए माइनस चार का गुणा किसमें करेंगे, M one plus M two में करेंगे, और इधर तीन का एम वन में करेंगे तो तीन एम वन, इसका गुणा करेंगे तो माइनस छः एम टू हो जाएगा, इसका गुणा कर लीजिए माइनस चार एम वन हो जाएगा, इसका गुणा करें तो माइनस चार एम टू हो जाएगा, बराबर तीन एम वन माइनस छः एम टू। अब क्या कीजिए कि एम वन को एक साइड कर लीजिए और एम टू को एक साइड कर लीजिए, ठीक है। देखिए माइनस चार एम वन रहने दीजिए इधर, इस एम वन को इधर करेंगे तो माइनस तीन एम वन हो जाएगा इधर आने के बाद, यह माइनस छः एम टू है, ये माइनस है तो इधर जाके प्लस फोर एम टू हो जाएगा। अब देखिए ये क्या है, चार M one M two M one M one है तो माइनस माइनस होने के कारण ये क्या हो जाएगा, आपस में जुड़ जाएगा, ये कितना हो जाएगा, चार तीन सात एम वन हो जाएगा। ये प्लस माइनस होने का मतलब घटेगा तो माइनस कितना हो जाएगा, टू एम टू हो जाएगा। एम वन और एम टू का अनुपात ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे एम वन रहने देंगे, यहाँ से एम टू को पक्षांतर करेंगे तो बटा में एम टू हो जाएगा, यहाँ माइनस दो है तो इसको पक्षांतर करेंगे तो माइनस सात हो जाएगा। देखिए माइनस से माइनस कट जाएगा, इसका मतलब क्या हुआ आपका M one upon M two का मान आया दो बटा के सात। अब आंसर कैसे लिखेंगे, अनुपात में लिखना है तो आंसर लिखिएगा, आंसर एम वन अनुपात एम टू बराबर दो अनुपात सात, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये जैसे सवाल आपको समझाएं इसी प्रकार से इस सवाल को आप बोर्ड के एग्जाम में लगा के चले आइएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। अगला सवाल देखिए आप, ठीक है, यक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए जो बिंदु यक्स कमा वाई बिंदु तीन कमा छः और माइनस तीन कमा चार से समदूरस्थ है, ठीक है। अब देखिए जब समदूरस्थ है तो इसको कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, च है ना, यहाँ पे च देखिए, और यहाँ पे एक लाइन इस प्रकार से खींच लीजिएगा। यहाँ पे दिया है ए अपने मन से और बी मान लीजिएगा। यहाँ पे देखिए जो दिया है तीन कामा छः, तो यहाँ पे तीन कामा छः लिखिए, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस तीन कामा चार लिखेंगे, और यहाँ पे एक बीच में एक बिंदु पी मान लीजिएगा, और इसका क्या दिया है, यक्स और वाई दिया है, तो यहाँ पे कैपिटल यक्स कामा वाई हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दो बिंदु के बीच की दूरी का आपको फार्मूला बता देते हैं। तो दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला क्या होता है, देखिए दो बिंदु, दो बिंदु के बीच की दूरी तो फार्मूला आपका निकलता है कि अंडर रूट में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे कि इसको क्रम से x one, x one, y one, x two, y two, x three, y three इस तरह मान लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे सवाल को लगाएंगे, कैसे लगाएंगे कि एपी की, एपी की दूरी, देखिए एपी की जो दूरी होगा यानी एपी ए वाला दूरी, एपी की दूरी जो होगा बराबर होगा किसके, पीबी के, पीबी की दूरी, एपी की दूरी और पीबी की दूरी क्या होगा, दोनों आपस में बराबर होगा। अब यहाँ पे फार्मूला आप रख लीजिएगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, x one minus x two formula यही है, जब एक बार फार्मूला लिख दिए दोबारा फार्मूला लिखने की जरूरत नहीं है। तो लिखेंगे तीन माइनस कैपिटल एक्स तो कैपिटल एक्स का स्क्वायर कर लीजिएगा, प्लस छः माइनस कैपिटल वाई तो कैपिटल वाई का स्क्वायर कर लीजिएगा, बराबर अंडर रूट में। अब यहाँ से इसमें से इसको घटाएंगे तो कैपिटल एक्स माइनस, देखिए फार्मूला में माइनस है जबकि सवाल में माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा, और यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, प्लस वाई वन के जगह पे कैपिटल वाई है माइनस चार कर लीजिए, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हल कर लीजिएगा। पहले क्या कीजिएगा, दोनों पक्षों का करड़ी हटाइए, तो करड़ी हटाने का क्या नियम है कि दोनों पक्षों को वर्ग कर लीजिए। लिखेंगे दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है। जब वर्ग करने पर लिख लिए तो अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखिएगा आप तीन माइनस कैपिटल यक्स का स्क्वायर प्लस छः माइनस कैपिटल वाई का स्क्वायर कर लीजिएगा, बराबर रूट में कितना है कैपिटल एक्स प्लस तीन का स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस कैपिटल वाई माइनस तीन का स्क्वायर कर लीजिए। अब क्या करेंगे, दोनों पक्ष को वर्ग करना है तो दोनों पक्षों को इस तरह वर्ग कर लीजिएगा। जैसे ही वर्ग करेंगे तो एक कर हट जाएगा तो आपको बचेगा कितना यहाँ पे, और इस तरह आप क्या कीजिएगा बराबर का चिन्ह देते रहिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे हो जाएगा तीन माइनस कैपिटल यक्स का स्क्वायर प्लस छः माइनस कैपिटल वाई का स्क्वायर बराबर कैपिटल यक्स प्लस तीन का square plus capital Y minus तीन का स्क्वायर, और यह करड़ी हट गया, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, ए प्लस बी और ए माइनस बी का जो फार्मूला होता है उस पर विस्तार कर लेंगे। अब देखिए उस पर विस्तार करेंगे तो आपको फार्मूला लिख के बता देते हैं एक बार ना। देखिए इस तरह कोष्टक में लिख लीजिएगा। देखिए ए प्लस बी रहेगा जहाँ पे, इसका फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B, two A B, इस पर विस्तार करेंगे। और आपका अगला फार्मूला क्या होगा, यदि ए माइनस बी कहीं नजर आएगा सवाल में तो आप क्या कीजिएगा, A square plus B square minus two A B, इस फार्मूला पे उसको विस्तार करना रहेगा। तो चलिए अब इस पे लगाते हैं, ये फार्मूला आपका लिख दिया कि इस फार्मूला पे इस सवाल को हल करना है। तो यहाँ पे देखिए आप A plus B A minus B बता दीजिए, देखिए ए माइनस बी क्या है, देखिए तीन का स्क्वायर करेंगे तितली के नौ plus x square minus two A B दूते छः एक्स हो जाएगा, ठीक है, प्लस इसी तरह ये छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस प्लस वाई स्क्वायर माइनस दो छः का बारह वाई हो जाएगा बराबर। इसी तरह प्लस के रूप में इसका विस्तार करेंगे तो कैपिटल यक्स का स्क्वायर कर लीजिएगा प्लस तितली के नौ कर लीजिएगा प्लस तीन दुना के छः एक्स कीजिएगा प्लस वाई का स्क्वायर प्लस तितली के नौ हो जाएगा और ये क्या दूते हैं छः माइनस छः वाई हो जाएगा। अब देखिए आपको क्या करना है कि प्लस नौ इधर है तो प्लस नौ इधर, तो जब दोनों पक्षों में आपका अंक बराबर होगा और चिन्ह के साथ बराबर होगा तो दोनों मान को काट दीजिएगा। देखिए नौ से नौ आपका कट जाएगा, तो यक्स स्क्वायर यक्स स्क्वायर है तो ये इससे कट जाएगा। इसके अलावा देखिए वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर तो ये इससे कट जाएगा और कोई कुछ कटेगा नहीं। तो आप क्या कीजिएगा, माइनस छः एक्स है तो छः एक्स प्लस छत्तीस है तो छत्तीस कर लीजिए, माइनस बारह वाई है तो बारह वाई कर लीजिए, इसको इधर ला लीजिए, प्लस छः है तो माइनस छः एक्स हो जाएगा, प्लस नौ है तो इधर माइनस नौ हो जाएगा, ये माइनस छः वाई है इधर आके कितना हो जाएगा आपका। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया सवाल में लिखते समय, y minus चार है तो y minus यहाँ पे तीन लिख दिए, यहाँ पे चार होना चाहिए तो यहाँ पे चार बना लीजिएगा आप। देखिए सभी जगह चार बना लीजिए यहाँ पे, और यहाँ पे बस विस्तार करते समय ध्यान दीजिएगा इसका। देखिए y का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह हो जाएगा, ठीक है। यहीं पे थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा, चार चौको सोलह हो जाएगा और दो चौको कितना हो जाएगा, आठ वाई हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, दो चौक को आठ वाई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पक्षांतर कीजिएगा, देखिए माइनस छः एक्स हो जाएगा प्लस छत्तीस है, ये माइनस बारह वाई है, इसको इधर लाएंगे तो माइनस छः एक्स हो जाएगा, ये आपका प्लस सोलह तो इधर आके माइनस सोलह हो जाएगा, कितना हो जाएगा, माइनस सोलह हो जाएगा, और ये माइनस आठ वाई है तो इधर आके प्लस आठ वाई हो जाएगा और बराबर यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा तो जीरो बचेगा। अब देखिए माइनस छः एक्स है तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा, यहाँ प्लस छत्तीस हो गया और यहाँ पे देखिए कितना है, सोलह है ना, तो यहाँ पे सोलह कीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे सोलह है तो यहाँ पे छत्तीस में से सोलह घटाएंगे तो कितना, तो प्लस बीस बचेगा, यहाँ पे माइनस बारह वाई है प्लस आठ वाई है तो घटाएंगे तो माइनस चार वाई बचेगा, बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, इसको आप सुधार लीजिएगा, ठीक है, सवाल में। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या करना है कि इसमें देखिए बारह बीस और चार में से देखेंगे तो चार कॉमन है, तो यहाँ से माइनस चार कॉमन लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, जैसे ही माइनस कॉमन लेंगे तो अंदर का सभी चिन्ह बदल देंगे। देखिए चार तीन बारह, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा तो माइनस कॉमन तो अंदर का चिन्ह बदल दीजिएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा, ये माइनस है तो क्या प्लस हो जाएगा। और यहाँ पे ध्यान दीजिए आप देखिए चार काम ले लें तो यहाँ पे y बचेगा और बराबर जीरो हो जाएगा। अब इसको सही रूप में लिख लीजिए, देखिए तीन एक्स माइनस पाँच पाँच वाई बराबर क्या हो जाएगा जीरो, इसको पक्षांतर कर माइनस चार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हो जाएगा तीन एक्स, यहाँ पे क्या है प्लस है ना, तो प्लस वाई और माइनस पाँच बराबर क्या हो जाएगा, चार का भाग जीरो में देंगे तो जीरो आ जाएगा और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको यक्स और वाई में संबंध पूछा था तो यक्स और वाई संबंध यही आएगा और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। तो फिर
अगला नंबर का सवाल जो है ख वाला ध्यान दीजिए कि दो संख्याओं के वर्गों का अंतर देखिए यहाँ पे कितना दिया है कि 180 है, तो छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, तो दो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रकार के सवाल को बहुत सिंपल तरीका से लगा सकते हैं, तो बस यहाँ पे ध्यान दीजिए कि इस प्रकार से जब भी सवाल आपको लगाना होगा तो यहाँ पे मान लीजिएगा माना, ठीक है, यहाँ माना मान लेंगे और यहाँ पे क्या मानेंगे, देखिए छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, यहाँ पे छोटी संख्या मान लीजिएगा क्रम से कि छोटी संख्या यक्स मान लीजिएगा और बड़ी संख्या क्या मान लीजिएगा आप वाई, बड़ी संख्या को मान लीजिएगा वाई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कीजिएगा, लिखिएगा प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है। प्रश्नानुसार लिखने के बाद देखिए अब यहाँ से देखिए पहला वाक्य में एक समीकरण आपका बनेगा, यहाँ से देखिए यहाँ तक दो संख्याओं के वर्गों का अंतर, अंतर मतलब होता है घटाना। देखिए जब भी घटाएंगे तो बड़ी संख्या में से ही छोटी संख्या घटाया जाता है और यहाँ पे लिखा है वर्ग, यानी कि देखिए बड़ी संख्या का वर्ग करेंगे और छोटी संख्या का वर्ग करेंगे और इसमें से बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाएंगे, इसलिए कि अंतर मतलब होता है घटाना। जब इन दोनों का आपस में घटाएंगे तो ये 180 के बराबर होगा और इसे समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ तक एक समीकरण बन गया। अब आगे के जब यहाँ से देखेंगे तो अगला समीकरण यहाँ से बनता है, तो यहाँ लिखेंगे पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार, ठीक है। पुनः प्रश्नानुसार में देखिए अब यहाँ से एक समीकरण और बनेगा कि छोटी संख्या का वर्ग, तो छोटी संख्या यक्स है तो यक्स का वर्ग जो होगा बराबर होगा किसके, बड़ी संख्या के आठ गुने के बराबर है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बड़ी संख्या वाई है, इसमें आठ का गुणा कर देंगे, गुना मतलब गुणा, यहाँ पे यक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा आठ वाई हो जाएगा और ये समीकरण नंबर आप इसको दो मान लीजिएगा, ठीक है। अब क्या करना है कि यक्स स्क्वायर का मान देखिए समीकरण एक में देखिए कि यक्स स्क्वायर, यानी कि यक्स स्क्वायर के जगह पे आप आठ वाई रखना है। यहाँ पे लिखिएगा समीकरण, जैसे लगा रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप लगाइएगा ना। समीकरण एक में यक्स स्क्वायर बराबर आठ वाई रखने पर, रखने पर, ठीक है। अब देखिए आपका क्या है समीकरण के y square minus x square बराबर एक सौ अस्सी, ये समीकरण नंबर आपका एक है। देखिए y square minus x square, देखिए यक्स स्क्वायर की जगह कितना रखना, आठ वाई, तो आठ वाई रख लीजिए बराबर एक सौ अस्सी। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा आपका कि वाई स्क्वायर माइनस आठ वाई, इसको इधर पक्षांतर करना माइनस एक सौ अस्सी हो जाएगा और बराबर जीरो सा, ठीक है। अब इसका गुणाखंड कर लीजिए, तो एक सौ अस्सी का इधर गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी होगा। इसको दो ऐसे बराबर भाग में तोड़िए कि जिसका गुणा करें तो एक सौ अस्सी आए, जोड़ने घटाने आठ आना चाहिए। देखिए अट्ठारह का दस में, यानी अट्ठारह के दस में करेंगे तो एक सौ अस्सी, अट्ठारह में से दस घटाएंगे तो आठ वाई हो जाएगा। तो वाई स्क्वायर माइनस कोष्ट में अट्ठारह माइनस दस करेंगे और यहाँ पे वाई कर लीजिए माइनस एक सौ अस्सी कर लीजिए बराबर जीरो। यहाँ से हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस यहाँ पे अट्ठारह वाई हो जाएगा। देखिए कोष्टे के बाद माइनस का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह ये बदल के बदल के रखते हैं, ये माइनस है तो ये माइनस है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, दस का वाई में होगा दस वाई हो जाएगा, माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो। अब देखिए इन दोनों में देखेंगे तो आपका कॉमन क्या है, वाई है, तो यहाँ पे बचेगा वाई माइनस अट्ठारह। यहाँ से देखेंगे तो आपका क्या कॉमन, दस कॉमन है, तो यहाँ पे वाई माइनस एक सौ मतलब दस कॉमन ले, ले लेंगे तो सिर्फ अट्ठारह बचेगा बराबर जीरो। इन दोनों में देखिए वाई माइनस अट्ठारह यहाँ पे भी है, वाई माइनस अट्ठारह यहाँ पे भी है, तो दोनों में आपका वाई माइनस अट्ठारह कॉमन है। तो यहाँ से बचेगा कितना, वाई बचेगा प्लस दस बचेगा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वाई माइनस अट्ठारह बराबर एक लाख जीरो रखेंगे तो वाई का मान कितना हो जाएगा, एक अट्ठारह होगा। फिर वाई प्लस दस बराबर जीरो रखेंगे तो वाई का मान कितना हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या ध्यान देना है कि आपको माइनस वाला छोड़ना रहता है, प्लस वाला लेके चलना रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी बड़ी संख्या y माने हैं तो बड़ी संख्या आपका आंसर में क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे बड़ी संख्या, बड़ी संख्या y बराबर अट्ठारह हुआ, लेकिन छोटी संख्या भी ज्ञात करना है। तो आप क्या करेंगे कि जहाँ समीकरण नंबर दो में क्या करेंगे, y की जगह पर अट्ठारह रख के हल करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पे कि समीकरण दो में y बराबर अट्ठारह रखने पर, ठीक है, लिख दिए आप। अब लिखने के बाद देखिए क्या करना है, आप समीकरण नंबर दो लिख लीजिए कि यक्स स्क्वायर बराबर कितना है, आठ वाई है ना। समीकरण दो देख लीजिए यहाँ पे आठ वाई है तो कितना लिखेंगे यहाँ पे आठ वाई लिखिएगा, और यहाँ पे यक्स स्क्वायर बराबर आठ गुणे वाई की जगह पर अट्ठारह रखना तो अट्ठारह, अट्ठारह का गुणा कर लीजिए। जब अट्ठारह का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, यानी अट्ठारह आठ एक सौ चौवालीस। अब देखिए यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लीजिए, तो यक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, रूट में एक सौ चौवालीस हो जाएगा। तो यहाँ यक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल हो जाएगा बारह। तो इसका मतलब छोटी संख्या आपका क्या आएगा, तो आप आंसर यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे लिख दीजिएगा छोटी संख्या, छोटी संख्या यक्स बराबर बारह होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप आंसर बोर्ड के एग्जाम में कॉपी पे साफ सुथरा जैसे लगाएं इसी प्रकार से लगा के चले आइएगा, एक नंबर भी एग्जामिनर नहीं काटेगा, ठीक है। अब चलिए आपके सामने अगला नंबर का देखिए सवाल क्या है। देखिए ग है और इसको एकदम इम्पोर्टेंट कर लीजिए, ठीक है। 27 फरवरी को हंड्रेड परसेंटेज सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा कि सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती हैं। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल होता है और लगाने का तरीका भी बहुत सिंपल इसका है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कठिन सवाल नहीं है। सिद्ध कीजिए किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, आप ध्यान दीजिए, ठीक है। बहुत सिंपल सा सवाल, आपको बहुत सिंपल तरीका से समझाएंगे। देखिए पहले नंबर पे तो ये वृत्त है ना, यहाँ पे ग वाला सवाल है, ठीक है। अब प्रश्नोत्तर संख्या सिंपल तरीका से जैसे बताएं उसी तरह प्रश्नोत्तर संख्या आप कॉपी पे लिखते रहिएगा। यहाँ पे देखिए क्या है आपका, एक वृत्त इस प्रकार से बनाएंगे, ठीक। अब ये क्या होगा, वृत्त जब बना रहे थे केंद्र होगा, यहाँ पे क्या होगा दो बिंदु, मतलब इसको आपस में मिला दीजिएगा, ये क्या हो जाएगा व्यास हो जाएगा, ठीक है। इस व्यास का नाम देना होगा तो आप दे दीजिएगा, यहाँ पे ए दे दीजिए, यहाँ पे क्या दीजिए बी दे दीजिए, और यहाँ से स्पर्श करती हुई रेखाएं खींच लीजिएगा, स्पर्श करती हुई इस प्रकार से रेखा खींचिएगा और इस प्रकार से आप रेखा खींच लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इसका नाम देना है तो आप नाम दे दीजिएगा, चलिए इसका यल दे देते हैं, इसका यम दे देते हैं और इसका पी दे देते हैं, यहाँ पे इसका क्यू दे देते हैं, ठीक है। इतना देने के बाद अब देखिए इस चित्र आप साफ सुथरा बनाइएगा बोर्ड के एग्जाम में। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए आप क्या लिखेंगे, माना, ठीक है, माना लिखेंगे। अब देखिए माना लिखना है तो क्या लिखेंगे, ए बी क्या है आपका, ए बी जो है ये ओ केंद्र मान लीजिएगा, ए बी वृत्त, वृत्त ए बी वृत्त का व्यास है, ठीक है, ए बी वृत्त का व्यास है, ठीक है, इतना मान लिए। अब माने मानने के बाद अब यहाँ पे लिख दिए दिया है, जब भी सिद्ध करने वाला सवाल रहता है तो यहाँ पे लिखिएगा दिया है, ठीक है। अब दिया है, क्या क्या दिया है, सवाल में कहा है ना कि वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है, तो स्पर्श रेखा पहले दे दीजिए। देखिए स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा यल यम, यल यम वृत्त के बिंदु, वृत्त के बिंदु बी से तथा, ठीक है, पी क्यू तथा स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा पी क्यू, पी क्यू वृत्त के बिंदु कहाँ से जा रही, ए से होकर जाती है, जाती है, ठीक है। इतना चीज़ लिख लिए। अब देखिए जब इतना चीज़ आप लिखे हैं तो एक चीज़ यहाँ पे लिख लीजिएगा, चलिए आपको बाद में बताते हैं। देखिए आप क्या है कि दिया है, अब सिद्ध करना है, क्या लिखेंगे, सिद्ध करना है। यहाँ पे लिखिएगा सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। और जब सिद्ध करना है तो सिद्ध करने में क्या लिखेंगे आप, देखिए सिद्ध करने में यही, देखिए क्या सिद्ध करना है, आप लिखा है कि व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको जो सिद्ध करना है कि एल एम जो होता है समांतर सिद्ध करना है पी क्यू के, जो स्पर्श रेखा खींची जा रही है ये समांतर का चिन्ह होता है और यही सिद्ध करना है आपको। अब यहाँ पे लिखिएगा हल। अब देखिए हल जब लिखेंगे तो एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए और वो पॉइंट देखिए क्या है, यहाँ पे लिख के बताते हैं। देखिए वृत्त की जो स्पर्श रेखा होती है, वृत्त की स्पर्श रेखाएं, स्पर्श रेखाएं वृत्त के बिंदु ना, वृत्त की स्पर्श रेखाएं स्पर्श बिंदु से खींची गई, ठीक है, बिंदु से खींची गई त्रिज्या उस पर लंब होता है। क्या होता है, उस पर लंब होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट एकदम है, ठीक है, लंब होता है। अब देखिए जब लंब होता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ये वृत्त का जो स्पर्श रेखा है ये स्पर्श बिंदु होता है, उससे खींची गई जो त्रिज्या होता है इस पर लंब होता है। तो लंब का मतलब क्या होगा कि ये भी नब्बे अंश होगा, इधर भी ये नब्बे अंश ही होगा, ये इधर भी नब्बे अंश होगा, तो इस साइड भी ये क्या होगा आपका नब्बे अंश होगा। तो यहाँ पे अब देखिए क्या करना है कि आपको जब ये दोनों कोण आपस में बराबर है तो देखिए प्रत्येक कोण नब्बे नब्बे अंश को हो गया, तो अब प्रत्येक कोण को लिख लीजिए। क्या लिखेंगे कोण का नाम, तो कोण का नाम आप सभी को लिखना है, पता होगा कि देखिए क्या लिखेंगे, ओ बी एम बराबर नब्बे अंश, ठीक है, कोण ओ ए पी बराबर नब्बे अंश। जिस कोण की आवश्यकता वही कोण आप लिखेंगे। यहाँ से देख लीजिए इस कोण के लिखे हैं, इधर से इस कोण को लिखे हैं, ठीक है। और देखिए दोनों कोण आपस में क्या है बराबर, तो इसका मतलब हुआ कि ओ बी एम बराबर होगा कोण ओ ए पी के। और जब ये दोनों बराबर है तो ये दोनों कोण हैं क्या, तो देखिए इसका मुंह इधर है और इसका मुंह इधर है, तो इसका मतलब एक दूसरे के अंतर पर मतलब एकांतर कोण है। ये क्या है आपके, इतना लिखिए आप। अब लिखिएगा चूंकि यह एकांतर कोण है, एकांतर कोण है, ठीक है। ये क्या है आपके एकांतर कोण। आप सभी इसलिए आप सभी को पता है कि यदि किसी भी दो रेखाओं में एकांतर कोण बराबर होता है तो उस समय वो दोनों रेखाएँ क्या होती है, समांतर होती है। तो इसलिए आपको क्या हो जाएगा कि एल एम समांतर होगा पी क्यू, ठीक है। और यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। और यहाँ पे लिख दीजिएगा इति सिद्ध, इति सिद्ध, इति सिद्ध। तो इस प्रकार से आपको करना था। इस सवाल को एकदम एक दो बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। इस सवाल हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। सभी सवालों को आप जरूर ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल, ये भी इंपॉर्टेंट है। इस सवाल को भी एक दो बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा कि सिद्ध कीजिए कि किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण का संपूरक होता है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, बस आप देखते रहिए, आपको सवाल समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे भी आपको क्या कहा है, वृत्त की बात कहा है तो पहले आप वृत्त खींचिएगा, ठीक है। देखिए जैसे कर रहे हैं उसी तरह कीजिएगा। ये आप एक वृत्त साफ सुथरा बनाइएगा, इसका ये क्या हो जाएगा, केंद्र हो जाएगा, ठीक है। अब कह रहा है कि खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण का संपूरक होता है। सिद्ध कीजिएगा किसी बाह्य बिंदु, बाह्य बिंदु मतलब यहाँ पे कोई एक बिंदु ले लीजिएगा, ये बाह्य बिंदु है, इससे दो स्पर्श रेखाएँ इस प्रकार से खींच लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से दो स्पर्श, देखिए ये स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखा खींच लीजिएगा। खींचने के बाद यहाँ से क्या कीजिएगा, इसको यहाँ से मिलाइएगा, इसको यहाँ से मिला लीजिएगा। मिलाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको इसको भी मिला लेना है, ठीक है, इसको भी आपस में मिला लेना। और इसका बाह्य बिंदु को मान लीजिएगा पी है और नाम अपने मन से दे दीजिएगा। यहाँ पे आर मान लीजिए, यहाँ पे ओ मान लीजिए, यहाँ पे क्यू मान लीजिए, ठीक है। आप साफ सुथरा बोर्ड के एग्जाम बताइए बनाइएगा। देखिए फ्रेंड्स हम हाथ से बना रहे हैं, आप प्रकार प्रकार का प्रयोग करके एकदम गोल वृत्त बनाइएगा और स्केल का प्रयोग करके इसको अच्छे से खींच लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको ये चित्र जब बना लेंगे तो यहाँ पे आप लिखेंगे कि दिया है, जब ये वृत्त बना लेंगे ना, अब यही लिखेंगे दिया है, दिया है। अब देखिए जो इसमें आप बनाएं उसी को लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे कि बाह्य बिंदु, ठीक है, बाह्य बिंदु पी से, पी से पी क्यू कामा, देखिए ये पी क्यू हुआ और यहाँ से P R, P Q comma P R, स्पर्श रेखाएं, स्पर्श रेखाएं खींची जो स्पर्श बिंदु स्पर्श बिंदु स्पर्श बिंदु क्यू कामा आर से जाती है, आर से होकर जाती है। ठीक है, इतना लिख लिए। अब देखिए एक चीज अभी आप सिद्ध किए हैं, एक चीज क्या सिद्ध किए हैं कि जब पी क्यू और पी आर स्पर्श रेखा है, स्पर्श बिंदु से एक केंद्र से जो त्रिज्या खींची जाती है, यहाँ पे कितने अंश का कोण बनाती है, नब्बे अंश का कोण बनाती है, और यहाँ पे कितने अंश का कोण बनाती है, नब्बे अंश का कोण बनाती है। बनाती है कि नहीं बनाती है? तो ये बनाती है यहाँ पे, ठीक है। अब जब ये बनाती है तो देखिए आप इसको कैसे हल करेंगे, ठीक है। आपको जो सिद्ध करना है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सिद्ध क्या करना है। तो यहाँ पर लिखिएगा कि सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। देखिए अब सिद्ध क्या करना है आपको, सिद्ध आपको करना है, चलिए ब्लैक पेन से ही लिख देते हैं कि कोण Q O R, Q O R plus सिद्ध करना है क्यू पी आर बराबर एक सौ अस्सी अंश। संपूरक का मतलब होता है कि एक सौ अस्सी अंश। और यहाँ पे देखिए आपसे कहा भी है कि केंद्र पर आंतरिक कोण का संपूरक होता है, ठीक है। देखिए ये हो गया, यानी कि आपको सिद्ध करना है कि क्यू ओ आर प्लस सिद्ध करना है कि क्यू पी आर, यानी इसका और इसका योग क्या है आपका एक सौ अस्सी अंश के बराबर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हल, ठीक है। हल लिखने के बाद देखिए जैसे हल कर रहे हैं उस तरह थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा कैसे हल कर रहे हैं। यहाँ पे लिखेंगे हल। हल लिखने के बाद अब देखिए क्या करेंगे कि ये दो त्रिभुज बन रहा है, यहाँ से एक त्रिभुज बन रहा है, ये त्रिभुज बन रहा है। तीन दोनों त्रिभुज में आप देखिए क्या है कि यहाँ से आपका जो बाह्य बिंदु से कोई स्पर्श रेखा खींची जाती है तो यह स्पर्श रेखाएं आपस में क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो इन दोनों त्रिभुज में चलिए चलते हैं, ठीक है। त्रिभुज पी ओ क्यू तथा त्रिभुज पी ओ आर में, ठीक है। जब इसमें आप चलेंगे, अब देखिए क्या करना है, पहले इन दोनों त्रिभुज को, जैसे दो त्रिभुज है ना, तो दोनों त्रिभुज नाम लीजिए, पहले इन दोनों त्रिभुज के क्या करेंगे, सम सर्वांगसम सिद्ध करेंगे, ठीक है। तो आप सर्वांगसम देखिए कैसे सिद्ध करते हैं आपको बताते हैं। यहाँ पे जब ध्यान देंगे आप तो यहाँ पे आपका बाह्य बिंदु से जो खींची गई स्पर्श रेखाएं होती हैं ये आपस में बराबर होती है, यानी ये बराबर ये होगा। तो इसका मतलब होगा कि लिखेंगे पी क्यू बराबर पी आर, पी क्यू बराबर पी पी आर, ठीक है। क्यों बराबर है? तो बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, यहाँ पे लिख सकते हैं आप कि बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा है, ठीक है। ये आपका भुजा है तो इसका मतलब ये क्या हुआ, आपका यस हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये क्या है, नब्बे अंश का कोण है ना, तो कोण दोनों त्रिभुज में कोण को दिखा दीजिए बराबर। तो देखिए जब कोण को दिखाएंगे तो कोण क्या हो जाएगा, P Q O, P Q O बराबर होगा कोण पी आर ओ, ठीक है। प्रत्येक लिख दीजिएगा, प्रत्येक नब्बे अंश लिख दीजिएगा, ठीक है। प्रत्येक क्या है आपके नब्बे अंश है, अभी ये सिद्ध करके आपको बताए हैं, प्रत्येक क्या है नब्बे अंश के हैं। और ये क्या है आपका कोण है ना, यानी कि ए है, ठीक। अब देखिए इसके अलावा क्या है कि ओ क्यू और ओ आर क्या है, त्रिज्या है ना, तो इन दोनों का आपस में क्या लिखेंगे, ओ क्यू बराबर ओ आर, ये क्या है आपका त्रिज्या है, वृत्त की त्रिज्या आपस में हमेशा बराबर होती है तो त्रिज्या है। और ये है क्या, भुजा है, तो त्रिभुज की भुजा है, तो इसका मतलब क्या होगा, एस ए एस प्रमेय से कह दीजिएगा या आर एच एस प्रमेय कीजिएगा, इसलिए कि जब नब्बे अंश का कोण बनता है तो समकोण त्रिभुज हो जाता है, तो आर एच एस प्रमेय। तो देखिए यहाँ से आप क्या करेंगे, इसको क्या दिखा देंगे, चलिए नब्बे अंश का है तो आप क्या दिखा दीजिएगा, आर एच प्रमेय से या एस ए एस प्रमेय, चलिए एस ए एस प्रमेय से दिखा देते हैं, ठीक है, एस ए एस प्रमेय से, ठीक है। जब एस ए एस प्रमेय से दिखाएंगे तो त्रिभुज क्या हो जाएगा, पी ओ क्यू, ठीक है, सर्वांगसम होगा आपका किसके, त्रिभुज पी ओ आर के, ठीक है। दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। अब जैसे ही दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएंगे तो इसके कोण क्या हो जाता है आपस में बराबर, यानी कि ये कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा और ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। इन कोणों का नाम लिख लेते हैं, चलिए यहाँ पे लिखते हैं त्रिभुज Q P O, Q P O बराबर कोण ओ पी आर और दूसरा कोण क्यू ओ पी बराबर आर ओ पी, ठीक है, ये बराबर हो गए। अब यहाँ पे देखिए कि दो त्रिभुज हैं, ठीक है, तो इस त्रिभुज में त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, नब्बे अंश होता है ना। तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का क्या हो जाता है, नब्बे अंश लेना है आपको, तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग नब्बे अंश लीजिए। तो अब त्रिभुज का नाम लिखिए पहले, चलिए त्रिभुज का नाम पी क्यू ओ, ठीक है, यहाँ लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू ओ में, ठीक है। तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी तो लिखिए क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी प्लस कोण P Q O, P Q O बराबर एक सौ अस्सी अंश। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे कोण क्यू पी ओ प्लस कोण Q O P plus P Q O का मान कितना है, देखिए पी क्यू ओ इसका मान नब्बे है तो नब्बे कर लीजिएगा। यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे नब्बे बराबर एक सौ अस्सी अंश, कोण क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी बराबर नब्बे का पक्षांतर करेंगे तो एक सौ अस्सी माइनस नब्बे हो जाएगा, तो कोण क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी बराबर यहाँ पे नब्बे अंश हो जाएगा। इसको समीकरण नंबर चलिए एक मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, इसी तरह आप क्या कीजिएगा, चलिए आगे सवाल लगाते हैं, दूसरे त्रिभुज में लेके चलते हैं। चलिए यहाँ पे त्रिभुज ले लेते हैं, ठीक है। अब लिखेंगे त्रिभुज, देखिए त्रिभुज का नाम लेना तो कैसे लेंगे, इस त्रिभुज का नाम लेंगे पी आर ओ में, ठीक है। क्या लिखेंगे, पी आर ओ में, ठीक है। यहाँ लिखिएगा पी ओ आर में, ठीक है। अब यहाँ पे जब त्रिभुज पी ओ आर में चलते हैं तो चलिए इसके कोण को लिख लेते हैं। तो कोण ओ पी आर प्लस कोण पी आर ओ प्लस कोण आर ओ पी बराबर एक सौ अस्सी अंश होगा, ठीक है। ओ पी आर इस तरह रहने दीजिए, O P R plus P R O, तो पी आर ओ का मान कितना है, चलिए यहाँ पे दिखा देते पी आर ओ का मान, पी आर ओ का मान नब्बे अंश है ना, यहाँ पे नब्बे अंश रखिए, यहाँ पे हो गया नब्बे अंश प्लस आर ओ पी बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। पक्षांतर कर लीजिएगा, कोण ओ पी आर प्लस कोण आर ओ पी बराबर एक सौ अस्सी माइनस नब्बे कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा ओ पी आर प्लस कोण आर ओ पी बराबर घटा लीजिएगा नब्बे अंश हो जाएगा। ये समीकरण नंबर दो हो जाएगा। अब क्या करेंगे, समीकरण एक और दो को जोड़ लीजिएगा, समीकरण एक प्लस समीकरण दो, समीकरण एक और दो को जोड़ेंगे तो समीकरण नंबर एक क्या है आपका, तो देखिए ये समीकरण नंबर एक माने है ना, तो इसी को लिखेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखते हैं कोण क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी प्लस, अब इसको समीकरण नंबर दो है इसमें लिखिए, तो समीकरण नंबर दो को लिखते हैं ओ पी आर प्लस कोण आर ओ पी बराबर नब्बे प्लस कितना हो जाएगा नब्बे, दोनों पक्षों में नब्बे आया था ना, तो नब्बे प्लस नब्बे। अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, क्यू पी ओ, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्यू पी ओ है कहाँ पे, एक चीज़ ध्यान दीजिए थोड़ा सा देखिए, क्यू पी ओ देखिए क्यू पी ओ यानी ये कोण हुआ, यहाँ पे ये कोण हुआ, और देखिए यहाँ पे ये वाला कोण बीच में पी कहाँ पे आ रहा है, देखिए यहाँ पे पी आ रहा है, तो ओ पी आर। तो देखिए इन दोनों कोणों का योग करेंगे, इसलिए कि आप दोनों कोण आप सिद्ध किए थे यहाँ पे कि क्यू पी ओ और ओ पी आर दोनों आपस में बराबर है, तो दोनों कोण आपस में बराबर है तो ये दुगुना हो जाएगा लगभग, यानी कि आपस में जुट के क्या हो जाएगा दुगुना। तो आप इसको अब डायरेक्ट आप क्या लिख सकते हैं, इस कोण को आप डायरेक्ट लिख सकते हैं क्यू पी आर, यानी कि ये कोण ये कोण का योग कितना हो जाएगा क्यू पी आर हो जाएगा। तो पहले इन दोनों कोणों को एक जगह कर लेते हैं, देखिए क्यू P O plus O P R, ठीक है, प्लस इन दोनों कोणों को एक जगह कर लीजिए, क्यू ओ पी प्लस कोण आर ओ पी और नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। देखिए इस पूरे दो कोण के जगह पे हम सिर्फ ये पी का नाम आएगा ना यहाँ पे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं कोण क्यू पी आर प्लस, इन दोनों कोणों के जगह पे देखिए, देखिए बीच में ओ आर है, ओ आर है, तो इसका और इसका योग की जगह पे क्या लिख सकते हैं, क्यू ओ आर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखिएगा Q O R, Q O R बराबर एक सौ अस्सी अंश। और यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था कि संपूरक है या नहीं। ये संपूरक मतलब 180 अंश आ रहा है, संपूरक का मतलब होता है 180 अंश। तो देखिए आपको 180 अंश सिद्ध करना था, आया है कि नहीं आया। तो इस तरह आपको ये पूरा सवाल आप एक दो बार जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ये आपके बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर का सवाल आने वाला है, तो जैसे समझा है इसी तरह आप इसको लगाने का प्रयास जरूर कीजिएगा। एक बार सवाल को पूरा देख लीजिए और सवाल को एक जगह लिखने का प्रयास कर लीजिए, देख लीजिए एक बार पूरे सवाल को। इसके बाद आपको क्या करना है कि ये वाला स्टेप उतारिएगा। तो इस तरह इसको जरूर आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है अंगिया वाला, कि एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंद है, इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिकता निकाली जाती है, इसकी प्रायिकता क्या है कि गेंद लाल हो, और दूसरा पूछ रहा है कि लाल नहीं हो, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल ये है और बहुत छोटा सा सवाल ये है, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए पहले नंबर तो कुल गेंद निकाल लीजिए कि कुल थैले में कितना गेंद है। तो थैले में कुल गेंद, थैले में कुल गेंद, कुल गेंद, इस सवाल को भी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। तो क्या हो जाएगा, लाल प्लस क्या हो जाएगा, लाल प्लस काला। तो देखिए अब लाल गेंद कितना है आपके पास तीन, काला कितना है पाँच, तो टोटल गेंद हो जाएगा पाँच तीन आठ। यहाँ पे प्रायिकता ज्ञात करना है। तो देखिए पहला सवाल आपसे पूछ रहा है प्रायिकता में लाल, लाल हो, पहला आपका क्या है सवाल में लाल हो। यहाँ पे प्रायिकता क्या हो जाएगा, प्रायिकता बराबर, ठीक है। तो आपका देखिए लाल, <clears throat> लाल गेंद, लाल गेंद अपान कुल गेंद, कुल गेंद। अब देखिए यहाँ पे कितना है आपका लाल गेंद कितना है, तो लाल गेंद की संख्या तीन है तो अंश में तीन ले लीजिएगा, और कुल गेंदों की संख्या कितना आठ, तो इसका मतलब आठ में से तीन गेंद आपको लाल निकालना है। दूसरा सवाल देखिए आपका क्या पूछ रहा है यहाँ पे कि लाल नहीं हो, तो देखिए लाल गेंद नहीं है, लाल गेंद नहीं है, तो इसका मतलब कुल गेंद में से क्या करेंगे, कुल गेंद में से, कुल गेंद में से काला गेंद यदि आप निकालेंगे, आ, क्या लाल गेंद नहीं है ना, यहाँ से क्या निकालेंगे, लाल निकालेंगे, क्या निकालेंगे, लाल। तो कुल गेंद आपके पास कितना, आठ, आठ में से लाल गेंदों की संख्या तीन है तो तीन निकाल दीजिए, तो बचेगा कितना, पाँच। अब इसकी प्रायिकता ज्ञात करना है तो प्रायिकता, प्रायिकता क्या हो जाएगा, प्रायिकता हो जाएगा कि लाल गेंद नहीं है, लाल अंश में लिखिएगा लाल गेंद नहीं है अपान, अब लिखिएगा नीचे कुल गेंद, कुल गेंद। तो लाल गेंद नहीं है मतलब लाल गेंद की संख्या जो नहीं है पाँच है, टोटल पाँच, अपान कुल गेंद कितना आठ है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगा के चले आइएगा, ठीक है। ये सवाल इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, ये सवाल आपका आ सकता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए आपके सामने, अगला नंबर का जो सवाल है च का देखिए, नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक दिया है अट्ठाईस दशमलव पाँच है, यदि बारंबारताओं का योग दिया है साठ हो तो यक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए इसमें क्या कीजिएगा आप कि पहले यहाँ पे लिखिएगा, जैसे बता रहे इसी तरह इस सवाल को हल कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे वर्ग अंतराल है तो यहाँ पे लिखिएगा वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखिएगा बारंबारता, बारंबारता, ठीक है। अब इतना लिखने के बाद देखिए वर्ग अंतराल में कितना दिया है, जीरो से दस है, और दस से कितना है, बीस है, और बीस से कितना है, तीस है, ठीक है, तीस, ठीक है। तीस से चालीस, तीस से चालीस कर लीजिएगा, चालीस से कितना है, पचास है, चालीस से पचास, पचास से साठ है, ठीक है। इस तरह कर लीजिएगा आप। फिर इसके बाद बारंबारता में जो दिया है लिख लीजिएगा। चलिए बारंबारता में जो है लिखते हैं, यहाँ पे पाँच है और यहाँ पे यक्स है, यहाँ पे बीस है, यहाँ पे पंद्रह है, यहाँ पे वाई है, यहाँ पे पाँच है। सही से लिखिएगा। लिखने के बाद आप क्या कीजिएगा कि इस तरह स्केल से इसको घेर लीजिएगा, ठीक है। देखिए इस प्रकार से आप क्या करेंगे, स्केल से इसको घेरेंगे और यहाँ से इसको थोड़ा सा अच्छे से खींच लीजिएगा, जैसे लगा रहे हैं इस तरह थोड़ा लगाने का प्रयास कीजिएगा, आप देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा कि यहाँ पे लिखिएगा, देखिए पहले नंबर आपको ये पता होना चाहिए कि सवाल में ज्ञात क्या करना है। पहले नंबर सवाल में देखिए आपको माध्यक ज्ञात करना है, तो माध्यक जब ज्ञात करना रहता है तो यहाँ पे आपको संचयी बारंबारता निकालना होता है। तो इस खाने में आप क्या करेंगे कि लिखेंगे संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता, ठीक है। अब ये संचयी बारंबारता इसमें लिख लिए, तो अब देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे संचयी बारंबारता में क्या होता है कि इसको ऐसे ही यहाँ पे पाँच है तो पाँच उतारेंगे, अब पाँच में यक्स जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना यक्स प्लस पाँच हो जाएगा। अब इसको इसमें देखिए, कहने का मतलब इसको जैसे कि तैसे यहाँ पे उतारते हैं, इसको इसमें जोड़ते हैं, जो आता है इसको इसमें, तो यक्स और बीस में पाँच जोड़ेंगे कितना होगा, प्लस पच्चीस हो जाएगा। इसको यहाँ पे उतारेंगे तो यक्स प्लस पच्चीस में पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस होगा। इसको वाई में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स प्लस वाई प्लस चालीस हो जाएगा। इसको यहाँ पे जोड़ लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, यक्स प्लस वाई प्लस चालीस और पाँच पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। इस तरह आप जोड़ने के बाद इस तरह लिखिएगा। अब यहाँ से एक चीना खींचिए इस तरह, ठीक है। फिर यहाँ से थोड़ा सा जगह दे के एक चीना और खींच लीजिएगा, जैसे बता रहे बस इस तरह आप एक बार देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। अब क्या करेंगे कि पहले बारंबारताओं का योग मतलब सिग्मा एफ ज्ञात करेंगे, ठीक है। सिग्मा एफ करेंगे, एन का मान ज्ञात करेंगे ना, तो एन बराबर देखिए क्या होता है, मतलब बारंबारताओं का योग। तो देखिए यहाँ पे जोड़ेंगे तो सबको जोड़ लीजिएगा तो आपको जो यहाँ पे लास्ट में मिलता है ना, यही यहाँ पे योग आता है। तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस वाई प्लस पैंतालीस, ठीक है। इतना कर लिया आप। अब देखिए इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें जब माध्यक ज्ञात करना रहता है तो आप एन बाई टू पहले ज्ञात कीजिएगा। पहले क्या ज्ञात करना है, एन बाई टू। एन का मान देखिए कितना दिया है, तो एन का मान सवाल में देखेंगे बारंबारताओं का योग कितना दिया है आपका, बारंबारताओं का योग साठ, यहाँ पे लिखेंगे साठ और बटा के दो, दो का भाग दीजिएगा कितना हो जाएगा आपका, तीस हो जाएगा, ठीक है। दो से कटाएंगे कितने बार में, तीस बार में। अब देखिए यहाँ पे अब जो संचयी बारंबारता होता है, यहाँ आपको क्या करना है कि जो तीस है तो इसमें देखेंगे कि तीस से बड़ी, अ, मतलब कि तीस से छोटी संख्या क्या कौन सी है। यहाँ तीस से संख्या छोटी देखेंगे तो क्या है आपका, देखिए चालीस है और प-, पच्चीस है, ठीक है। तो आप किसको घेरेंगे, तो चार, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे आपको तीस से बड़ा देखना रहता है ना, तो तीस से बड़ा देखेंगे तो चालीस होगा, लेकिन पच्चीस देखिए इसके तीस के पास में है, इसलिए पच्चीस में यक्स का मान कुछ भी आप जोड़ सकते हैं। तो आप क्या कीजिएगा कि इस वाले को घेरिएगा, किसको घेरेंगे, यक्स प्लस पच्चीस को घेरिएगा। अब क्यों घेरेंगे इसका भी देखिए रीजन आपको बताएं, फिर भी नहीं समझ में आ रहा तो तीस से बड़ा, तीस से छोटी बारंबारता संख्या एक देख लीजिएगा, तो तीस से छोटी जो बारंबारता है तो बीस में आ रहा है, इसे ही लीजिएगा, ठीक है। ये भी देख सकते हैं, या आप इसमें जो बताएं यह तरीका समझिएगा कि यक्स प्लस पच्चीस है ना, तो तीस से हल्का सा छोटा जो रहेगा उसे ही ले लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे एल वन का मान ये होता है, ये एल वन का मान होगा, ये एल टू का मान होगा, ये स्मॉल एफ का मान होगा, और इसके पहले वाला जो होता है कैपिटल एफ का मान लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इन सभी मानों को रख लीजिए, या देखिए एल वन का मान कितना मान है आप, बीस एल टू का मान कितना है आपके लिए तीस, और स्मॉल एफ का मान कितना है बीस, और कैपिटल एफ का मान कितना है यक्स प्लस पाँच है, ठीक है। इतना मान आप जो माने यहाँ खाना में ना, एल वन का मान, एल टू का मान, स्मॉल एफ और कैपिटल एफ, यही आपको यहाँ पे लिखना है। अब यहाँ पे सवाल में देखिए कि एक चीज़ दिया है आपका कि माध्यक दिया है अट्ठाईस दशमलव पाँच और जबकि बारंबारताओं का योग दिया है साठ, तो आपको बारंबारताओं का योग यहाँ पे कितना आया है यक्स प्लस, देखिए यहाँ पे यक्स प्लस वाई प्लस पैंतालीस बराबर कितना रखेंगे, साठ रखेंगे। यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस वाई प्लस पैंतालीस को पक्षांतर कीजिए तो बराबर साठ माइनस पैंतालीस कर लीजिएगा। यहाँ पे होगा यक्स प्लस वाई बराबर साठ में से पैंतालीस घटाएंगे कितना होगा, पंद्रह होगा, और इसको समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा। क्या मानेंगे, समीकरण नंबर एक। अब देखिए यहाँ पे माध्यक बराबर फार्मूला क्या होता है, तो माध्यक बराबर फार्मूला होता है आपका माध्यक बराबर L one plus L two minus small L upon F कोष्ट में N by two minus capital F, ठीक है। ये फार्मूला होता है, ये सभी मान यहाँ पे रख लीजिए। और एक सवाल, सवाल में देखिए कि माध्यक का मान दिया है अट्ठाईस दशमलव पाँच, तो जहाँ पे माध्यक लिखा है वहाँ पे लिखिएगा अट्ठाईस दशमलव पाँच। एल वन का मान आपका कितना है बीस है तो बीस कीजिए, एल टू का मान तीस तो तीस माइनस बीस अपन स्मॉल एफ का मान कितना है बीस है तो बीस कर लीजिए, एन का मान साठ बटा के दो माइनस कैपिटल एफ का मान यक्स प्लस वाई, तो यक्स प्लस पाँच है तो यक्स प्लस पाँच कोष्टक में रखिएगा, ठीक है, कोष्टक बना लीजिए। अब इसी को आपको हल करना है तो बीस को पहले पक्षांतर कर लीजिएगा, अट्ठाईस दशमलव पाँच माइनस बीस बराबर ये घटाएंगे तो दस बटा के बीस हो जाएगा, ये दूसरा देंगे तो कितना हो जाएगा तीस माइनस एक्स, देखिए कोष्टक पर माइनस का चिन्ह अंदर का चिन्ह बदल जाएगा तो माइनस पाँच हो जाएगा। अब देखिए अट्ठाईस दशमलव पाँच में से घटाइएगा तो कितना हो जाएगा पाँच दशमलव, ठीक है, आठ और दो में से, मतलब अट्ठाईस दशमलव पाँच में से बीस घटाएंगे तो आठ दशमलव पाँच होगा। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे एक बटा के दो होगा, यहाँ तीस में से पाँच घटेगा कितना हो जाएगा पच्चीस और माइनस एक्स हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करें तिरिया गुणा दो का कर लीजिए, दो पाँच दस, दो आठ सोलह, एक सत्रह हो जाएगा, यहाँ सत्रह दशमलव जीरो, यहाँ पे क्या हो जाएगा पच्चीस माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, ठीक है, देखिए अब इसके बाद इसमें से क्या करेंगे कि आप पच्चीस को पक्षांतर कर लीजिएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सत्रह माइनस पच्चीस हो जाएगा और बराबर माइनस एक्स हो जाएगा। अब घटा लीजिए तो कितना हो जाएगा माइनस आठ, ठीक है, कितना होगा आठ होगा और माइनस यक्स हो जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा तो आठ बराबर यक्स हो जाएगा, यानी यक्स का मान आपको कितना मिला, यक्स का मान मिल गया आपको आठ, ठीक है। तो आपको यक्स का मान जब आठ मिल गया तो अब इस यक्स का मान क्या करेंगे, समीकरण नंबर जो एक माने हैं, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए समीकरण नंबर एक माने, इसी में रख के वाई का मान भी ज्ञात कर लेंगे। अब यहाँ लिखेंगे आप कि समीकरण एक में यक्स बराबर आठ रखने पर रखने पर, अब देखिए समीकरण नंबर जो एक आपका था तो यक्स प्लस वाई बराबर कितना था, पंद्रह, ये समीकरण नंबर एक था आपका। आप यदि सवाल लिख रहे होंगे तो आपको समीकरण ये माने होंगे, यक्स की जगह पर आठ रखना है प्लस वाई बराबर कितना है पंद्रह, तो वाई बराबर पंद्रह माइनस सात हो जाएगा, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ आठ है ना तो आठ ना रहेगा, यहाँ पे आठ रहेगा, देखिए कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। तो आपका आंसर ये हुआ। इसका मतलब लास्ट में आंसर आप लिखिएगा, इसलिए कि आपको यक्स और वाई का मान ही ज्ञात करना था। यक्स का मान आपका आठ आया और वाई का मान कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को पूरा आपको लगाना था, ठीक है। देखिए ये आपका पूरा सवाल था और इस तरह आपको पूरा यहाँ पे लास्ट तक आप इसको देख सकते हैं। तो फिर
यहाँ पे हम दीर्घ उत्तरी प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। देखिए तीसरा नंबर का जो सवाल है, इस सवाल को पहले हम हल करते हैं। देखिए इस सवाल को एकदम इंपॉर्टेंट कर लीजिए, इस सवाल को आप एक दो बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है कि दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए, ऐसी संख्याएँ कितनी है। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, जब भी इस प्रकार से संख्या वाला सवाल पूछे तो यहाँ पे मान लीजिएगा कि माना, ठीक है, जैसे बता रहे इस सवाल को जरूर आप तैयार कर लीजिए। माना जब संख्या की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या मानते हैं, दहाई का अंक मानते हैं, दहाई का अंक यक्स मान लीजिए, और इकाई के अंक को क्या मानेंगे आप, इकाई का अंक मानेंगे आप वाई, ठीक है, अंक बराबर वाई। अब देखिए जब ये आपका दहाई का अंक हो गया, इकाई का अंक हो गया, तो संख्या आपका क्या होगा, संख्या जो होगा दहाई का दस गुना होता है, इकाई के अंक को जोड़ दिया जाता है, तो इस प्रकार से आपकी संख्या जो बन के तैयार होता है दस एक्स प्लस वाई होता है, ये संख्या होता है, ठीक है। इस प्रकार से आपको मानना रहता है। फिर इसके बाद देखिए इस सवाल को ध्यान से पढ़ के देखिएगा कि दो अंकों की एक संख्या, ये संख्या है, एवं उसके अंकों को उलटने पर, यानी यहाँ पे देखो उलटने पर है तो लिखेंगे नई संख्या, यहाँ पे लिखिएगा संख्या के अंकों, अंकों को उलटने पर, उलटने पर नई संख्या क्या बनेगा, तो देखिए आप ध्यान से बस देखते रहिए। नई संख्या जो बन जाएगा तो यहाँ पे लिखा है दस एक्स प्लस वाई, तो दस तो अपने स्थान पर रहेगा, बस यक्स को वाई के स्थान पर वाई के यक्स के स्थान पर अंक को बस पलट दिया जाता है, यानी कि दस वाई प्लस एक्स हो जाएगा, मतलब नई संख्या ये बन के आपका तैयार हो जाएगा। इतना काम करने के बाद लिखिएगा यहाँ प्रश्नानुसार,
प्रश्नानुसार, ठीक है। जब भी इस प्रकार के सवाल रहेगा तो आपको प्रश्नानुसार जरूर लिखना है। इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, सवाल को पढ़े, दो अंकों की एक संख्या, ठीक है, एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी जो नई संख्या है का योग दिया है छाछठ। इसका मतलब जो संख्या ये है और जो उलटने पर जो नई संख्या बना, इन दोनों का योग कितना है, छाछठ के बराबर है। यहाँ पे क्या करेंगे कि दोनों संख्या यानी इसको और इसको जोड़ देंगे, तो दस एक्स प्लस वाई प्लस दस वाई प्लस एक्स बराबर कितना है, छाछठ के बराबर, तो छाछठ कर लेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दस यक्स और यहाँ पे यक्स, कुल मिला के दस यक्स यक्स जोड़ेंगे तो ग्यारह यक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ से दस वाई और वाई जोड़ेंगे तो ग्यारह वाई हो जाएगा, ये बराबर छाछठ के बराबर होगा। इन दोनों में देखिए आपका ग्यारह कॉमन, तो ग्यारह पहले कॉमन लीजिए, तो यक्स प्लस कितना हो जाएगा वाई और बराबर छाछठ, तो यक्स प्लस वाई ये गुणा में हो गया, कॉमन लेने का मतलब पक्षांतर करेंगे इसको, तो छाछठ ये बटा में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे यक्स प्लस वाई बराबर क्या होगा, ग्यारह के ग्यारह छः के छाछठ छः बार में कटेगा, और इसे आप क्या मानेंगे, समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा, ठीक। इतना समीकरण आप मान लिए। अब समीकरण मानने के बाद अगला स्टेप पे चलिए, देखिए अगला वाक्य क्या कह रहा है आपका। अब देखिए यहाँ तक एक समीकरण बन गया आपका। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है, ठीक है, तो लिखिएगा पुनः प्रश्नानुसार। अब क्या लिखेंगे, पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार, ठीक इस तरह लिखेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या कर रहा है सवाल में, यदि संख्या के अंकों का अंतर, अंक का मतलब दहाई का अंक और इकाई के अंक का अंतर मतलब होता है घटाना, यक्स में से वाई घटाएंगे तो किसके बराबर होगा, दो के बराबर। तो चलिए इस समीकरण को भी लिख देते हैं, तो यक्स माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो। ये समीकरण नंबर आपका दो बन जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे दो दिया है ना, तो दो होगा। अब दोनों समीकरणों को आप हल कर लीजिएगा, तो दोनों समीकरणों को एक जगह लिख लीजिए। देखिए कैसे हल करेंगे, यहाँ पे लिखिएगा यक्स प्लस वाई बराबर छः, समीकरण नंबर ये एक था आपका, और यक्स माइनस वाई बराबर क्या है, दो, ये समीकरण नंबर आपका दो है। बस इसी समीकरणों का आप हल करना है। तो दो चरवार रैखिक समीकरणों को विलोपन विधि से आपको हल करके बताते हैं। तो देखिए कैसे हल होगा, यहाँ पे लिखेंगे देखिए प्लस वाई है माइनस वाई, तो यहाँ से एक एक अक्षर आपको हटाना पड़ता है, तो यहाँ पे लिखेंगे जोड़ने पर, क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। अब जैसे ही जोड़ने पे आप लिखेंगे तो चलिए यहाँ पे देखिए यक्स यक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो यक्स हो जाएगा। यहाँ प्लस वाई है माइनस वाई, तो प्लस माइनस होने का मतलब ये दोनों घटेगा, तो वाई में से वाई घटेगा तो जीरो बचे कट जाएगा। ये कितना छः दो आठ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे यक्स बराबर कितना हो जाएगा आठ, दो गुणा में पक्षांतर करिए बटा के दो दो एक दो, दो चौको आठ, यानी कुल मिला के यक्स का मान आया आपका चार। यहाँ यक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका चार होगा, तो यक्स का मान आया आपका चार, ठीक है। अब y को, y का मान भी ज्ञात करना है, तो y का मान ज्ञात करने के लिए समीकरण एक में यक्स बराबर चार रख के हल कीजिए। यहाँ पे लिखिएगा देखिए क्या लिखना है, लिखेंगे समीकरण एक में यक्स बराबर चार रखने पर रखने पर। चलिए आप समीकरण नंबर एक लिख लीजिए। तो समीकरण नंबर एक है यक्स प्लस वाई बराबर कितना है, छः है। ये समीकरण नंबर आपका एक था। यक्स की जगह पे आप चार रखिएगा प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा छः, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा छः, चार को पच्छा तो माइनस चार हो जाएगा। तो यहाँ पे वाई बराबर कितना हो जाएगा आपका, तो वाई बराबर छः में चार घटा दीजिएगा दो होगा, यानी यहाँ पे आपको वाई का मान आ गया दो। ठीक है, अब देखिए आप संख्या क्या माने, देखिए संख्या ये माने हैं तो यहाँ पे संख्या लिखिएगा। चलिए यहाँ पे लिख के आपको बता देते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखिएगा संख्या। ठीक है, यही उत्तर होगा। संख्या जो आपका क्या था, दस एक्स प्लस वाई था। अब यहाँ पे मान रख लीजिए। ठीक है, दस गुणे एक्स की जगह आप कितना रखेंगे, चार है तो चार रखिए, प्लस वाई की जगह कितना आया है, दो आया तो दो रख लीजिए। देखिए दस चौका चालीस और प्लस दो, कुल मिला के चालीस और दो कितना हो जाएगा बयालीस। ये आपका संख्या आया और यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यदि सवाल में पूछता है कि नई संख्या आपका क्या बनेगा, यानी संख्या संख्या के अंकों को उलटने पर जो नई संख्या बनेगा, तो नई संख्या आपका कितना है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं। नई संख्या भी आप लोगों को निकाल के बता देते हैं। यहाँ पे नई संख्या जो होगा, नई संख्या कितना था, दस वाई प्लस एक्स था। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लीजिए, देखिए कैसे हल होगा। दस गुणे वाई की जगह कितना रखना है, दो रखना है, और प्लस यक्स के मान चार है तो चार रख लीजिए। ये हो जाएगा दस दुना के बीस और चार चौबीस, यानी इसका मतलब कि नई संख्या आपका चौबीस रहेगा और आपकी जो पुरानी संख्या रहेगा बयालीस रहेगा। तो इस सवाल को आप जरूर तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स, एक बार पूरे सवाल को देख के आप उतार लीजिए। इस सवाल को आप हंड्रेड परसेंटेज कह सकते हैं कि ये सत्ताईस फरवरी के बोर्ड के एग्जाम में जरूर आएगा। ठीक है, ये तो था सवाल आपका तीसरा नंबर। देखिए आपको अथवा में इस तरह लिखा रहेगा, ये भी छः नंबर, ये प्रश्न आ रहा ठीक नहीं तो ये प्रश्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस प्रश्न का भी आंसर आपको यहाँ पे बता देते हैं, हल करवा देते हैं, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में दोनों में से कोई एक प्रश्न आए तो जरूर कर लें। देखिए इस प्रकार के प्रश्न को आप कैसे लगाएंगे, तो जैसे जैसे बताएं उसी तरह आपको करना है। पहले सवाल को पढ़िए। यहाँ लिखा है कि पाँच वर्ष पूर्व, देखिए पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी। नूरी और सोनू की आयु ज्ञात कीजिए। इस इस सवाल को देखिए कैसे लगाएंगे, यही मानेंगे माना दोनों की आयु मान लीजिए वर्तमान आयु। देखिए यहाँ पे मान लीजिए क्या है नाम, नूरी दिया है एक नाम, और एक नाम क्या दिया है, सोनू दिया है। यहाँ मान लेंगे माना नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु क्या मानेंगे, यक्स वर्ष मान लीजिए, क्या मानेंगे यक्स वर्ष। और सोनू की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु वाई वर्ष मान लेंगे, ठीक है। अब जैसे प्रश्न कह रहा है तो देखिए अब यहाँ पे वर्तमान आयु नूरी की वर्तमान आयु मान लिए, सोनू की वर्तमान आयु मान लिए, यहाँ पे लेकिन दिया है पाँच वर्ष पूर्व, पूर्व मतलब होता है पहले, यानी कि इनका पहले वर्तमान आयु क्या होगा। जैसे आपको समझा देते हैं कि मान लीजिए इस समय आपका वर्तमान आयु बीस वर्ष है, यदि आपसे कोई पाँच वर्ष पहले पूछे तो आप पाँच वर्ष पहले कितना वर्ष के रहे होंगे, पंद्रह वर्ष के रहे होंगे। इसका मतलब जब पहले कहता है या पूर्व कहता है तो घटाया जाता है। यहाँ पे लिखिएगा कि पाँच वर्ष पूर्व, दोनों को निकालना पड़ेगा, पाँच वर्ष पूर्व नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु आयु पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु बस लिखिए ना, नूरी की आयु पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु क्या हो जाएगा, तो वर्तमान में यक्स है तो पाँच वर्ष पहले क्या रहा होगा, तो घटा देंगे तो यक्स माइनस पाँच हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व, ठीक है, डॉट डॉट, यहाँ नूरी की जगह पर अब सोनू, यानी सोनू को भी ज्ञात करना पड़ेगा पाँच वर्ष पूर्व आयु क्या हो जाएगा, तो देखिए वाई है वर्तमान में से, इसमें से पाँच घटेगा आपका तो पाँच वर्ष हो जाएगा। ये पाँच वर्ष पूर्व था। अब देखिए आगे जब सवाल पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए कि दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी, यहाँ शब्द पकड़िएगा पश्चात दिया है तो पश्चात मतलब होता है बाद। जैसे वर्तमान में आपका आयु बीस वर्ष है, आपसे पूछ दें कि दस वर्ष बाद आपका आयु क्या होगा, तो आप क्या करेंगे कि बीस में दस जोड़ेंगे तो तीस हो जाएगा, ठीक है। ये तो एग्जाम्पल आपको समझा रहे हैं कि आपको समझ में आए ये सवाल। वर्तमान में बीस है, दस वर्ष बाद आपकी उम्र कितना होगा, तो आप बताएंगे तीस वर्ष। इसका मतलब जब पश्चात कहेगा तो आपको जोड़ना रहेगा, तो आप यहीं पर निकाल लीजिए, यहाँ पे दिया है दस, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे दस वर्ष पश्चात, पश्चात जो शब्द रहेगा इसी शब्द का प्रयोग कीजिएगा यहाँ पे ना, बाद मत लिखिए, पश्चात लिखिएगा। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु कितना हो जाएगा, तो देखिए यक्स है वर्तमान में, अब दस जोड़ देंगे तो दस वर्ष बाद निकल जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद दस वर्ष पश्चात सोनू की आयु, सोनू की आयु कितना हो जाएगा, देखिए सोनू की आयु वर्तमान आयु आई है तो प्लस दस कर लेंगे, यहाँ पे वर्ष लिख लीजिएगा। अब लिखिएगा प्रश्नानुसार, ठीक है। इतना काम करने के बाद लिखना है आपको प्रश्नानुसार। अब प्रश्नानुसार लिखने के बाद देखिए जैसे सवाल करा उसके अकॉर्डिंग लगाना है आपको। पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की कितनी गुनी हो रही है, तीन गुना। यहाँ नूरी की आयु कितना है पाँच वर्ष पहले, नूरी की आयु यक्स माइनस पाँच बराबर सोनू की आयु पाँच वर्ष पूर्व क्या है तो वाई माइनस पाँच है। देखिए यहाँ पे जो सोनू की आयु है ठीक है, मतलब नूरी की जो आयु है सोनू की आयु कितनी गुनी, तीन गुना, तो इसमें किसमें गुणा करेंगे, सोनू की आयु में, जिसमें कहता है उसी में गुणा कर लेते हैं। तीन गुना का है तो तीन का गुणा कर लेंगे। अब इस समीकरण को पहले हल कीजिए। देखिए यक्स माइनस पाँच, यहाँ तीन का वाई में करेंगे तीन वाई, और तीन का पाँच में करेंगे तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा। अक्षर को एक कर लीजिए, यहाँ पर यक्स तीन वाई इधर आएगा तो माइनस तीन वाई हो जाएगा। यहाँ माइनस पंद्रह है, माइनस पाँच को पक्षांतर करेंगे तो इधर प्लस पाँच हो जाएगा, ठीक है। यक्स माइनस तीन वाई बराबर दस में से घटाएंगे तो माइन पंद्रह में से पाँच घटाएंगे तो माइनस दस वर्ष हो जाएगा। ये आपका समीकरण नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। अब लिखिएगा पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार। जब यहाँ पुनः प्रश्नानुसार लिखेंगे तो अब देखिए आपको क्या करना है, सवाल को पढ़िए। यहाँ तक एक समीकरण बन गया। अब दूसरा देखिए, दस वर्ष पश्चात जो नूरी की आयु है सोनू की आयु की कितनी गुनी है, दो गुना। तो यहाँ पर नूरी की आयु लिखिए, तो देखिए नूरी की आयु क्या हो जाएगा आपका, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं कितना है, यक्स माइनस पाँच बराबर सोनू कितना है। देखिए पश्चात का है ना, यहाँ पर सवाल में देख लीजिए, पश्चात मतलब बाद वाला लेंगे, तो दस वर्ष पश्चात कितना है, तो यहाँ पे कितना लिखेंगे, यहाँ पे लिख लीजिएगा यक्स प्लस दस बराबर वाई प्लस दस कर लीजिएगा, ठीक है। तो नूरी की आयु दस वर्ष पश्चात कितना गुना हो जा रहा है, सोनू की आयु को दो गुना, तो दो को गुणा कर लेंगे। अब यहाँ से समीकरण आप बनाइए पहले, यक्स प्लस दस, दो का करेंगे दो वाई हो जाएगा, प्लस दो का करेंगे इसमें तो बीस हो जाएगा, अक्षर को एक साइड तो यक्स माइनस दो वाई यहाँ हो जाएगा बीस, इसको पक्षांतर करें माइनस दस हो जाएगा, यक्स माइनस दो वाई अब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, बीस में से दस घटा लेंगे दस हो जाएगा। यह समीकरण नंबर आपका कौन सा बना, दो बना। अब समीकरण एक और दो को एक जगह लिख के हल कर लीजिए। चलिए हल करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक यक्स माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस, ठीक है। देखिए समीकरण नंबर आपका क्या है, एक है ना, एक वाला है, और समीकरण नंबर दो को यहाँ पे लिखिए यक्स माइनस टू वाई बराबर कितना है, दस है, समीकरण नंबर दो है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों समीकरण को विलोपन विधि से हल करेंगे। यहाँ से देखिए आप क्या करेंगे कि यक्स यक्स है, ये माइनस तीन वाई माइनस टू वाई, तो यहाँ पे लिखेंगे घटाने पर, इसलिए कि एक अक्षर हटना चाहिए, तो यहाँ पे लिखिए घटाने पर, घटाने पर। जैसे ही घटाने पर लिखते हैं तो नीचे का चिन्ह बदल जाता है, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, ठीक है। देखिए यक्स में से यक्स घटेगा तो जीरो हो जाएगा, माइनस तीन वाई में से ये प्लस हो गया दो वाई, तो घटाएंगे तो कितना, तीन वाई में से दो वाई घटाएंगे तो सिर्फ वाई बचेगा, तो माइनस वाई बचेगा। इसको जोड़ लीजिए, माइनस माइनस तो माइनस कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा, माइनस माइनस आपका हट जाता है, तो वाई बराबर कितना हुआ बीस। तो वाई का मान आपको पता चल गया कितना आ रहा है, बीस आ रहा है। अब इस y का मान समीकरण एक या दो किसी में रख के आप इस सवाल को हल कर सकते हैं। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे लिखेंगे, चलिए लिखते हैं यहाँ पे, लिखेंगे समीकरण एक में y बराबर बीस रखने पर, ठीक है, रख लीजिए। देखिए समीकरण एक क्या है आपका, यही है ना कि यक्स माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस, समीकरण नंबर एक। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे यक्स लिखेंगे और माइनस तीन गुणे वाई की जगह कितना करेंगे, वाई की जगह पे बीस करेंगे और बराबर माइनस दस। यक्स माइनस गुणा करें तीन दूना के बीस तीन साठ हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये माइनस दस, ये इधर आएगा तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा साठ। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, साठ में से दस घटाएंगे तो आपका पचास आ जाएगा, ठीक है। तो वाई का मान आया पचास। अब देखिए इसको कैसे आंसर लिखेंगे, तो आंसर जो माने रहते हैं वही लिखना रहता है आपको। तो चलिए आंसर लिख के आपको बताते हैं कि आंसर कैसे लिखना है आपको। यहाँ पे लिखेंगे आंसर, लिखेंगे नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु, आयु यक्स बराबर कितना है पचास ना, तो यहाँ लिखेंगे पचास वर्ष हो जाएगा, पचास वर्ष, ठीक है। फिर इसके बाद सोनू की आयु पूछा है तो सोनू की वर्तमान आयु, सोनू की वर्तमान आयु, आयु वाई बराबर कितना आया था, तो वाई बराबर दिखा देते हैं आप सभी को। वाई का मान बीस आया था तो इसका मतलब वाई का सोनू की वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, बीस वर्ष हो जाएगा, ठीक है। तो इस सवाल को भी आप जरूर लगा लीजिएगा, इसी प्रकार से इस सवाल को लगाना है। नूरी की वर्तमान आयु यक्स बराबर पचास, सोनू की वर्तमान आयु वाई बराबर बीस वर्ष हो जाएगा और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं।
देखिए आपके सामने चौथा नंबर का सवाल है, इस ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है, ठीक है। देखिए सवाल है कि एक बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, ठीक है, और दो भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस प्रकार का सवाल जब भी आपके सामने आए तो आपको करना क्या है, आपके पास एक स्केल होना चाहिए। स्केल से क्या कीजिएगा कि बहुमंजिली भवन है ना, तो पहले भवन बनाइएगा, ठीक है। देखिए ये क्या है आपका बहुमंजिली भवन है, ठीक है, भवन हो गया। शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन, आठ मीटर ऊंचे भवन का मतलब यहाँ पे एक आठ मीटर ऊंचे यानी इससे छोटा बनाइएगा, ये आठ मीटर ऊंचा आपका भवन हुआ है। देखिए यहाँ पे लिख देते हैं जिससे आपको समझ में आए कि ये बहुमंजिली भवन बनाए हैं, बहुमंजिली भवन, ये आपका बहुमंजिली भवन है। और ये क्या है आपका, ये सिर्फ भवन है, ये भवन है। और यहाँ से इसकी जो ऊंचाई दिया है सवाल प्रश्न में आठ मीटर है, कितना है ये, आठ मीटर है, ये आठ मीटर ऊंचा भवन है। अब देखिए बस इतना चीज़ है। यहाँ पे देखिए एक शब्द पकड़े अवनमन कोण, देखिए एक बहुमंजिली भवन के शिखर से, यानी यहाँ से शिखर, बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर, देखिए भवन का शिखर ये है और उसके तल के, तल का मतलब ये हुआ। देखिए यहाँ पे बैठ के आप देख रहे हैं तो यहाँ से इसको आप ऐसे मिलाइएगा, ठीक है, और इसको यहाँ से देख रहे हैं तो इसको ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक है। और इसके आधार को हमेशा मिला लिया जाता है इस तरह, तो इसके आधार को आप इस प्रकार से मिला लीजिएगा। और यहाँ से जब इसके आधार को मिलाएंगे तो यहाँ से भी आप इसके आधार को इस तरह इसके समांतर, इसके समांतर ही यहाँ पे खींच लीजिएगा, ठीक है। ये बना आपका चित्र। लेकिन देखिए अवनमन कोण देखा जाता है तो यहाँ पे आप एक रेखा इस तरह खींचिएगा जिससे आपको ये पता चले कोण कहाँ पे बनाना है, तो ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ से क्या कीजिएगा कि आप ऐसे रेखा खींच लीजिएगा। देखिए इससे जो कोण बनेगा, एक कोण तो इससे बनेगा और एक कोण इस रेखा से बनेगा। तो देखिए इससे जो आपका कोण बनेगा तो ये बनेगा आपका, देखिए इस वाले रेखा से जो बनेगा ये 45 अंश का बनता है, 45 अंश का कोण बनेगा, और यहाँ से इस रेखा से 30 अंश का कोण बनेगा, ठीक है। इस चीज़ को बस ध्यान दीजिएगा। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए कि जब ये आपका अवनमन कोण होता है, तो देखिए इस रेखा से यहाँ से 45 अंश का कोण बन रहा है तो यहाँ पे भी आपको कितने अंश का, 45 अंश का ही कोण बनता है। एकांतर कोण के नियम से ऐसा होता है, ठीक है। और यहाँ से यदि ये 30 अंश इस रेखा से बनना है तो यहाँ से इसके आधार से ये 30 अंश का कोण यहाँ बन जाएगा। बस इतना चित्र को स्पष्ट रूप से साफ सुथरा बनाइएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या कीजिएगा, इसको मान लीजिएगा यक्स, ठीक है, और इसकी पूरी ऊंचाई को यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी पूरी ऊंचाई को आप मान लीजिएगा कैपिटल एच, ठीक है। पूरे बहुमंजिली भवन की ऊंचाई को कैपिटल एच मानिएगा। अब देखिए जब ये आठ मीटर है तो ये दोनों आपस में बराबर थी, ये आठ मीटर है तो इतना दूरी जो होगा यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी होगा ये भी आपका आठ ही होगा, ठीक है, इसलिए कि ये बराबर होता है। ये हो गया आपका आठ मीटर, ठीक। अब यहाँ पे देखिए आप अपने अनुसार अक्षर मान लीजिए, देखिए ए बी सी डी और यहाँ पे हम ई मान लेते हैं, ठीक है, इतना चीज़ मान लिए। एक चीज़ यहाँ देखिएगा कि जब बी सी आपका यक्स है तो ये भी आपका कितना होगा, यक्स ही होगा, ये इतना दूरी जो होगा यक्स ही होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक यक्स होगा, ठीक है। ये आपका चित्र बना। और देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। अब यहाँ पे देखिए क्या जो चीज़ मान रहा है, क्या पूछ रहा है आपसे बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, तो यहाँ पे मान लीजिएगा आप, ठीक है, यहाँ पे माना, चित्र बनाने के बाद मान लीजिएगा माना बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई की ऊंचाई बराबर क्या है, बहुमंजिली भवन की कैपिटल एच है, तो यहाँ लिखेंगे एच मीटर। जब मीटर में तो सभी को मीटर में लिखिएगा, एच मीटर। और देखिए एक भवन ये है, एक भवन ये है, इन दोनों भवनों के बीच की दूरी कितना है, इसलिए कि पूछा है कि दो भवनों के बीच की दूरी, तो यहाँ लिखेंगे दो भवनों के बीच की दूरी, ठीक है, दो भवनों के बीच की दूरी, बीच की दूरी बराबर यक्स मीटर, ठीक है, यक्स मीटर, ठीक है। इतना चीज मान लिए। अब ये देखिए आपके चित्र में सब कुछ है तो हर चीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पे ये लिख लीजिएगा कि जो भवन ए बी है, ए बी की दूरी जो होगा सी डी के बराबर होगा, यानी कि ए बी बराबर सी डी बराबर क्या है, आठ मीटर है। फिर इसके अलावा देखिए ये आधार जो है बी सी बराबर क्या है, ए डी के बराबर है, और क्या माने यक्स है तो यक्स मीटर। बस इतना चीज़ आप लिख लीजिएगा। और चित्र में सभी कोण आपको दिखा दिए हैं तो आप कोण को लिखने की जरूरत नहीं है, यदि लिखना चाहते हैं तो कोण को भी लिख लीजिएगा। अब यहाँ पे लिखिएगा हल। हल लिखने के बाद देखिए क्या करना है कि यहाँ पे दो त्रिभुज आपके बन रहे हैं। देखिए एक त्रिभुज तो ई बी सी बन रहा है, एक त्रिभुज ई ए ई ए डी ई बन रहा है। एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान दीजिए कि देखिए बहुमंजिली भवन की ऊंचाई पूरा यहाँ से एच है, तो यहाँ से आपका ये ऊंचाई कितना होगा, तो आप बताइए कितना होगा। तो पूरे कैपिटल एच में से यदि हम आठ मीटर घटा देंगे तो ई डी का मान पता चल जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई डी लिखिएगा कितना, कैपिटल एच माइनस आठ लिखिएगा, और यहाँ पे इसको भी दिखा दीजिएगा कि ई डी बराबर कितना है आपका, ई डी बराबर है कैपिटल एच माइनस आठ मीटर। ठीक है, एक चीज़ भी मत छोड़िएगा, जो चीज़ अपने तरफ से लिखिएगा सबको यहाँ पे लिख लीजिएगा। अब हल करने के बाद देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे ए डी ई त्रिभुज में चलेंगे, यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए डी ई में। जब ए ई डी में चलेंगे तो अब देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि यहाँ पे लंब है और ये आधार है। देख लीजिए चित्र में यहाँ पे ये लंब है, ये आधार है। तो जब लंब और आधार पता रहता है तो कौन सा फार्मूला लगाता है, यहाँ लगता है टेन, और कोण का नाम क्या है, ए है ना, तो टेन ए लीजिएगा और लंब बटा के आधार फार्मूला लिखिएगा, लंब अपान आधार। ठीक है, यहाँ पे देखिए लंब क्या है आपका, डी ई है ना, यहाँ पे लिखिएगा लंब डी ई बटा के, डी ई बटा के आधार क्या है, ए डी है, यहाँ पे देख लीजिए ए डी है तो यहाँ पे ए डी लिखिएगा, ए डी। अब देखिए टेन ए का मान कितना है आपका, ए का मान तीस है तो तीस रखिएगा, तो यहाँ पे चलिए तीस रख लेते हैं, बराबर डी ई का मान कितना है, कैपिटल एच माइनस आठ है तो यहाँ पे कैपिटल एच माइनस आठ रखिएगा, अपान ए डी का मान कितना है, तो ए डी के देखिए यक्स है तो यहाँ पे यक्स रखिएगा और इसको हल कीजिएगा। देखिए टेन तीस अंश का मान कितना होता है, तो टेन तीस अंश का मान होता है एक बटा के रूट में तीन, ठीक है, बराबर कैपिटल एच माइनस आठ बटा के कैपिटल, यहाँ पे यक्स है ना तो यहाँ पे यक्स रखिएगा। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, यक्स का एक में करेंगे तो यक्स हो जाएगा, यहाँ पे तिरिया गुणा करेंगे तो करड़ी में तीन कोष्ट में एच माइनस आठ, इतना चीज़ रखिएगा। ठीक है, जब इतना चीज़ आपको पता चल जाएगा तो अब देखिए आपको क्या करना है। ठीक है, चलिए इसको समीकरण नंबर एक मान लेते हैं।
अब देखिए दूसरे त्रिभुज में चलिए, देखिए इस त्रिभुज में हल किया है आप, इस त्रिभुज में हल कर ली। अब चलिए बी सी ई त्रिभुज में चलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखिएगा त्रिभुज बी सी ई में, ठीक है। अब बी सी ई में जब चले आए तो देखिए इस त्रिभुज में बी सी ई में चले तो यहाँ पे देखिए ये लंब पता है और ये क्या पता है आपको, आधार पता है। यहाँ पे लिखेंगे टेन, टेन फार्मूला यहाँ पे भी लगेगा। यहाँ लिखिएगा टेन, और कोण का नाम देखिए क्या लेंगे, बी लेंगे ना, इसलिए बी है तो बी लीजिएगा, बी बराबर फार्मूला यही होगा लंब बटा के आधार, ठीक है। यहाँ पे लंब देखिए आपको अक्षर लिखना मत भूलिएगा ना, देखिए सी ई पूरा ये लंब है आपका तो सी ई लिखेंगे और आधार बी सी है तो बी सी लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखिएगा लंब है आपका ई सी बटा के बी सी लिख लिए। टेन बी, देखिए बी का मान कितना है आपका, देखिए कोण कितना है बी का, तो बी का देखिए पैंतालीस अंश, तो यहाँ पे लिखिए पैंतालीस अंश, पैंतालीस अंश बराबर ई सी का मान आपको कितना है, देखिए ई सी ये पूरा कैपिटल एच माने है और बी सी कितना है यक्स, तो यहाँ पे क्या करेंगे कि ई सी का मान कैपिटल एच है तो कैपिटल एच रखिएगा और बी सी का मान कितना है आपका, तो बी सी का है यक्स, तो यक्स रखिएगा। अब देखिए टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, तो आप सभी को पता है कि एक होता है कैपिटल यक्स बटा की कैपिटल एच बटा की यक्स। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, जब तिरिया गुणा करेंगे तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा एच। देखिए यहाँ पे आपका आया ये, ठीक है, ये समीकरण नंबर मान लीजिएगा, चलिए दो मान लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका इतना चीज़ करने के बाद देखिए आपको क्या करना है, ध्यान दीजिएगा एकदम सवाल पे, ठीक है। देखिए यहाँ पे अब क्या करेंगे कि यक्स का मान क्या करेंगे, समीकरण नंबर एक में रख के इसको हल करेंगे। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं कि समीकरण एक में यक्स बराबर कैपिटल एच रखने पर, रखने पर चलिए अब रख लेते हैं, पहले समीकरण नंबर एक लिख लेते हैं। देखिए समीकरण नंबर ये एक है ना आपका, यहाँ पर लिखिएगा यक्स बराबर करड़ी में तीन कोष्ठ में एच माइनस आठ, ठीक है, ये समीकरण नंबर आपका एक है। अब यहाँ पे यक्स की जगह पे कैपिटल एच रख लीजिए, तो कैपिटल एच करड़ी में तीन करड़ी में तीन है ना, देखिए यहाँ पे कोष्टक बना लीजिए, बड़ा कोष्टक चलिए बना लेते हैं समझने के लिए। यहाँ पे हो जाए कैपिटल एच माइनस आठ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ से कैपिटल एच का मान ज्ञात करना है, तो देखिए कैपिटल एच बराबर करड़ी तीन का एच में करेंगे तो एच करड़ी में तीन हो जाएगा, माइनस आठ का करेंगे तो आठ करड़ी में तीन हो जाएगा। अब इसको इधर पक्षांतर कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आप थोड़ा सा क्लियर करिए, देखिए ये माइनस में है ना, तो हम माइनस वाला को इधर लाएंगे जिससे ये प्लस हो जाए, और इसको इस साइड पक्षांतर करेंगे तो इसको उठा के इधर लाते हैं, तो देखिए ये माइनस आठ कड़ी में तीन है तो इधर पक्षांतर करेंगे तो ये प्लस में आठ कड़ी में तीन हो जाएगा। यहाँ पे एच कड़ी में तीन है, इसको इधर लाएंगे तो माइनस कैपिटल एच हो जाएगा।
यहाँ पे आठ करड़ी में तीन है, यहाँ से क्या करेंगे आप कॉमन लीजिएगा कैपिटल एच, तो कैपिटल एच कॉमन ले लिए, यहाँ से होगा करड़ी में तीन माइनस एक। अब देखिए कैपिटल एच का मान ज्ञात करना है तो इसको पक्षांतर कर लेते हैं। देखिए आठ बटा के करड़ी में तीन अपान ये क्या हो जाए करड़ी में तीन माइनस वन बराबर कैपिटल एच। तो कैपिटल एच का मान इतना हुआ, लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि कभी भी हर में करड़ी का मान नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए क्या किया जाता है कि इसको परिमेयकरण करके यहाँ से हटाते हैं। तो देखिए इसी सवाल को थोड़ा सा इस प्रकार से लिख लेते हैं, आठ करड़ी में तीन अपान करड़ी में तीन माइनस वन, इसी को ऐसे लिख दिए ना, मतलब एच को इधर ऐसे लिख लिए। अब देखिए यहाँ परिमेयकरण करना, परिमेयकरण करने का मतलब क्या होता है कि जितना यहाँ पे लिखा है इसी का अंश में घुरा गुणा करेंगे, माइनस है तो प्लस से गुणा हो जाता है अंश में, और इसी के गुणा हर में करते बस चिन्ह बदल देते हैं, तो करड़ी में तीन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है, ये प्लस वन समझिएगा। अब गुणा कर लेते हैं, देखिए इसका गुणा करेंगे, इसमें कीजिए तो देखिए आठ और कड़ी तीन, कड़ी तीन का गुणा करेंगे तो तीन होगा, तो आठ तीन के चौबीस हो जाएगा, प्लस आठ कड़ी तीन का एक में गुणा करेंगे तो आठ कड़ी में तीन हो जाएगा अपान। ये देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला फार्मूला है ना, तो यहाँ पे फार्मूला को आप दिखा सकते हैं। चलिए यहाँ पे फार्मूला दिखा देते हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन में ए प्लस बी मिल जाए और अगले क्वेश्चन में ए माइनस बी मिलता है, इसे आप direct A square minus B square लिखा जा सकता है। ये फार्मूला आपको कई बार बता चुके हैं। देखिए यहाँ कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे, यानी कड़ी तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे चौबीस प्लस आठ कड़ी में तीन है अपान, यहाँ कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं, माइनस एक का स्क्वायर करेंगे तो एक कर लेंगे। अब इन दोनों में कॉमन देखिए कितना है, तो देखिए इन दोनों में कॉमन चौबीस और आठ में से देखेंगे तो आप दो कॉमन ले लीजिए, यहाँ बचेगा बारह प्लस दो चौको आठ हो जाएगा, यानी चार करोड़ में तीन बचेगा। और यहाँ पे देखिए तीन में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, दो से दो आपका कट जाएगा, यानी कि यहाँ पे आएगा बारह प्लस चार करोड़ में तीन मीटर, ठीक है। तो कैपिटल एच का मान इतना आया। अब देखिए कैपिटल एच का मान इतना आया आपको, तो यही क्या माने थे, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई माने थे। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब यहाँ पे मान आया था यक्स का मान एच के बराबर आया था, तो इसका मतलब हुआ कि यक्स जितना होगा उतना ही कैपिटल एच होगा। यहाँ से लिख सकते हैं कि समीकरण दो से, यहाँ से लिखेंगे समीकरण दो से, समीकरण दो देखिए आपको क्या माने थे, यहाँ माने थे कि यक्स, अरे मतलब हल करने के बाद यक्स बराबर क्या आया था आपका कैपिटल एच। इसका मतलब जितना यक्स, देखिए यक्स बराबर कैपिटल एच बराबर कितना हो जाएगा, बारह प्लस चार करोड़ में तीन मीटर हो जाएगा, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए ये आपका हो गया। आंसर लास्ट में कैसे लिखेंगे, तो जो माने रहते हैं उसी को आंसर लिखना पड़ता है। देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, तो आप माने बहुमंजिली भवन की ऊंचाई कैपिटल एच, दो भवनों के बीच की दूरी यक्स मीटर, यहाँ पे बस उसी को लिख देंगे बहुमंजिली। देखिए यहाँ पे लिखिए बहुमंजिली, बहुमंजिली
भवन की ऊंचाई की ऊंचाई बराबर कैपिटल एच माने थे, एच का मान कितना आया? बारह प्लस चार करड़ी में तीन, ठीक है। और यहाँ पे मीटर लिख लीजिए, मीटर मात्रक लिखना मत भूलिएगा बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। अब देखिए दो भवनों के बीच की दूरी, दो भवनों के बीच की दूरी, बीच की दूरी स्मॉल एक्स माने थे और ये कितना आया है? बारह प्लस चार करोड़ में तीन मीटर में बस कर लीजिए, ठीक है। ये था आपका इसका आंसर और लगाने का तरीका ये था। एक बार सवाल को आप चाहे तो पूरा देख सकते हैं, ये देख सकते हैं पूरे सवाल को। आप इसको उतार के प्रैक्टिस एक दो बार कर लीजिए, फिर इसके बाद इसको आप उतार लीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जैसे आपको समझाएं इस तरह इस सवालों को प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट सभी सवाल आपको करा रहे हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद आपका आठवां नंबर का सवाल है। देखिए जितने भी सवाल आप करा रहे हैं आज, ये सभी छः छः नंबर का सवाल है। इन सवालों को जरूर आप प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए आठवां भी सवाल है तो इस सवाल को भी बता देते हैं, दोनों में से कोई एक सवाल आ सकता है आपका। देखिए यहाँ पे दिया है कि भूमि के एक बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन के शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है और P से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश है। ध्वज दंड की लंबाई और बिंदु P से भवन की दूरी ज्ञात कीजिए, जहां कड़ी तीन का मान दिया एक दशमलव सात तीन दो आपको रखना पड़ेगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, पहले तो आप चित्र बनाना सीखिए, फिर उसके बाद तो सवाल लगा लेंगे, ठीक है। तो देखिए आप चित्र कैसे बनाएंगे, यहाँ पे कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु P से, यानी भूमि पे कोई एक बिंदु P है तो यहाँ पे एक बिंदु ऐसे ले लीजिएगा, ये भूमि पे कोई एक बिंदु P है, ठीक है। इसका नाम चलिए हम P रख लेते हैं। बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन है, तो भवन क्या है दस मीटर है, तो यहाँ पे सीधा एक लाइन इस तरह खींच लीजिएगा। ये क्या है आपका दस मीटर ऊंचा भवन है। शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है, यानी शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश का मतलब कि यहाँ से जब इसको देखा जा रहा है तो तीस अंश का कोण बन रहा है, ठीक है। और इसको थोड़ा सा आप मिला लीजिएगा अच्छे से, चलिए इसको मिला लेते हैं। यहाँ तीस अंश का आपका कोण बन गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और ये भवन की ऊंचाई कितना है, दस मीटर है, तो चलिए दस मीटर हो गया। जैसे देता है सवाल में उसी तरह बनाना रहता है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है, मतलब इसके शिखर पर एक ध्वज है। ध्वज मतलब एक सीधा है, बस इस तरह आपको क्या करना है, एक बस इसी तरह लाइन खींचना है, ठीक है, इस तरह मिला लीजिएगा। ये आपका क्या है, देखिए ये तो भवन था, देखिए यहाँ से ये भवन है, ये भवन है, ये ध्वज को लहराया गया, ये क्या है आपका, यहाँ से लेके यहाँ तक ये ध्वज है, तो चलिए ध्वज लिख लेते हैं।
ध्वज है, जिससे आपको समझ में आए। अब कह रहा है कि ध्वज को लहराया गया है और ठीक है, और P से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण कितना दिया, 45 अंश। देखिए यहाँ से जब इसको देखा जा रहा है, ठीक है, ध्यान, ध्यान दीजिए, इसको जब देखा जा रहा है ये 45 अंश का कोण बना रहा है। एक चीज़ इस सवाल में ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे उन्नयन कोण का है ना, उन्नयन कोण का मतलब होता है कि नीचे से शिखर को देखना होता है। अवनमन कोण का मतलब इसके पहले वाला जो सवाल लगाए थे वहाँ पे अवनमन कोण दिया था। अवनमन कोण का मतलब होता है कि ऊपर से ना शीर्ष पे बैठ के नीचे देखना। इन पॉइंटों को जरूर क्लियर कर लीजिएगा कि उन्नयन कोण क्या होता है, अवनमन कोण क्या होता है। यहाँ पे हो गया 45 अंश। अब यहाँ पे ध्वज दंड की लंबाई यानी इसकी लंबाई, तो देखिए इसकी लंबाई को यहाँ से यहाँ तक जो है स्मॉल एच मीटर मान लेते हैं। जब मीटर में दिया रहेगा तो मीटर मान लीजिएगा सब, स्मॉल एच मीटर है, ठीक है। और बिंदु पी से भवन की दूरी यानी पी से भवन की दूरी को हम यक्स मीटर मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे नाम देखिए पी दिया है तो पी, आप यहाँ पे नाम अपने मन से ले लीजिएगा, ठीक है। ए ले लेते हैं, बी ले लेते हैं, सी ले लेते हैं, ये नाम अपने से लिया लिया जाता है। यहाँ से यहाँ तक देखिए ये हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ से और यहाँ तक की पूरी दूरी को आप कैपिटल एच मान लीजिए। ये पूरी दूरी, पूरा ऊंचाई जो है जिसमें भवन और ध्वज दोनों की जो ऊंचाई है कैपिटल एच मान लीजिएगा, एच मीटर, ठीक है। अब देखिए जितना चीज़ आप माने हैं उसे उसी को अपने में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, माना, ठीक है। ध्वज दंड की लंबाई मानेंगे, इसलिए कि ध्वज दंड की लंबाई पूछा है तो यहाँ पे मानेंगे माना ध्वज दंड, ध्वज दंड की लंबाई क्या माने हैं, स्मॉल एच है तो स्मॉल एच मीटर हो जाएगा, ठीक। इसके बाद बिंदु पी से भवन की दूरी, तो लिखेंगे बिंदु पी से भवन की दूरी बराबर यक्स मीटर, ठीक है। अब इसके अलावा ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या है, ए और सी यानी कि ए सी बराबर कितना माने हैं, ए सी बराबर कैपिटल एच मीटर है, ठीक। अब चित्र बना दिए हैं तो हर चीज़ को लिखने की ज़रूरत आपको नहीं है। अब यहाँ पे लिखिएगा हल, और देखिए इसमें भी जब दो कोण दिया है तो दो त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज ये है और एक त्रिभुज पी ए सी है। तो पहले क्या कीजिए, इस त्रिभुज में चलते हैं तो लिखेंगे कि त्रिभुज पी ए बी में, पी ए बी में लिखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे आपको क्या पता है, एक देखिए इस त्रिभुज के लिए देखेंगे, इस त्रिभुज के लिए तो यहाँ लंब है और आधार है, तो लंब और आधार पता रहेगा तो कौन सा फॉर्म लगाना है, टेन लगाना है। टेन यहाँ पे लिखेंगे क्या, पी लिख लीजिएगा। चलिए पी लिख लेते हैं इस त्रिभुज के लिए। यहाँ लंब बटा के क्या हो जाएगा आपका, आधार होगा, देखिए इस त्रिभुज में लंब क्या है आपका, ए बी है, तो यहाँ पे अक्षर में ए बी दिखा दीजिएगा, और आधार क्या है, पी ए है, तो पी ए दिखा दीजिएगा। अच्छा इस त्रिभुज के लिए टेन पी का मान कितना लेना है आपको, तीस अंश है तो तीस अंश लेंगे, बराबर ए बी का मान दस है तो दस ले लीजिए, पी ए का मान यक्स है तो यक्स ले लीजिए, ठीक है। अब देखिए टेन तीस अंश का मान आप सभी को तो याद हो गया होगा कि एक बटा कड़ी तीन होता है, दस बटा के यक्स, तिरिया गुणा कर लीजिए, यक्स के एक में करेंगे यक्स हो जाएगा, दस के कड़ी तीन में गुणा करेंगे दस कड़ी में तीन हो जाएगा। ये हो गया आपका मीटर में। लेकिन एक चीज़ देखिएगा, सवाल में आपको कड़ी तीन का मान दिया है कितना, एक दशमलव सात तीन दो दिया है ना, कितना दिया है सात तीन दो। यहाँ पर रखेंगे यक्स बराबर दस गुणे कड़ी तीन का मान रख लेते हैं एक दशमलव सात तीन दो। जब रखिएगा तो बगल में इस तरह लिख लीजिएगा कड़ी तीन बराबर आपका होता है एक दशमलव सात तीन दो, ठीक है, इस तरह रख लीजिएगा। अब गुणा कर लीजिए, जब गुणा करेंगे तो सत्रह बत्तीस होगा, दशमलव तीन अंक, अंक पे है या दस का गुणा करेंगे तो एक जीरो बढ़ जाएगा, तीन अंक पे दशमलव, तीन अंक पे दशमलव लगा दीजिएगा, यक्स बराबर, तो यक्स बराबर हुआ सत्रह दशमलव तीन दो मीटर, ठीक। जीरो हटा देंगे, जीरो का कोई मतलब नहीं होता है, दशमलव के बाद लगा है तो ये आपका आया, ठीक है। इस त्रिभुज से तो आपको ये चीज़ पता चल गया। चलिए अभी क्या करते हैं कि ध्वज दंड की लंबाई भी ये भी ज्ञात करना है, तो पूरी इस ऊंचाई मतलब इस पूरे त्रिभुज में चलिए पी ए सी में यहाँ पे लिखिएगा त्रिभुज पी ए सी में, यहाँ पे जब ध्यान देंगे तो आपको ये लंब पता है और आधार पता है, तो फार्मूला वही लगेगा आपका कि टेन पी बराबर कितना हो जाएगा, लंब बटा के आधार हो जाएगा, लंब बटा के आधार। लंब का मान क्या है, देखिए लंब का मान है ए सी, पूरा ए सी है, और आधार का मान क्या है पी ए है, तो पूरा लिखिए। चलिए यहाँ पे लिखते हैं ए सी पी ए। देखिए इस त्रिभुज के लिए टेन पी का मान कितना है, तो इस त्रिभुज के लिए देखेंगे पी ए सी के लिए तो कितने अंश का है, पैंतालीस अंश का, तो यहाँ पे पैंतालीस अंश रखिएगा, टेन पैंतालीस अंश बराबर ए सी का मान कितना है, कैपिटल एच है तो कैपिटल एच रख लीजिएगा। पी ए का मान कितना है, पी ए का मान यक्स है तो यक्स रख लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेन पैंतालीस अंश का मान कितना रखेंगे, टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक, यहाँ पे कैपिटल एच अपान यक्स, तिरिया गुणा करें यक्स का एक में करेंगे यक्स बराबर कैपिटल एच। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा यहाँ फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ पे आपको कैपिटल एच का मान नहीं ज्ञात करना है, सवाल में जो ज्ञात करना है सिर्फ स्मॉल एच का मान ज्ञात करना है, इसलिए कि ध्वज दंड की लंबाई, ये कैपिटल एच क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी दूरी है, तो इसका मतलब कैपिटल एच की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, इस एच प्लस दस, तो यहाँ पे इसको आप दिखा सकते थे कैपिटल एच बराबर कितना होता है कि स्मॉल एच प्लस दस, तो या इसका मतलब हुआ कि जहाँ पे कैपिटल एच है वहाँ पे आपको एच प्लस दस रखना पड़ेगा। तो चलिए इस सवाल में रख के इसको हल करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, कि यक्स बराबर कैपिटल एच की जगह पे अभी बताएं आपको क्या लिखना है, एच प्लस दस रखना, क्यों रखना है, तो यहाँ पे दस है और ये एच, तो इन दोनों का योग ही होगा, यहाँ पे रख लीजिए। चलिए तो कैपिटल एच की जगह पे आप रखेंगे स्मॉल एच प्लस दस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या है, कैपिटल यक्स का मान मतलब यक्स का मान कितना पता चला है सत्रह दशमलव तीन दो, यहाँ पे रखिएगा सत्रह दशमलव तीन दो बराबर एच प्लस दस। आपको स्मॉल एच का मान ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, दस को पक्षांतर करेंगे, यहाँ सत्रह दशमलव तीन दो होगा, दस इधर आएगा तो माइनस दस हो जाएगा स्मॉल एच। तो सत्रह दशमलव तीन दो में से दस को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, सात दशमलव तीन दो एच का मान होगा, ठीक है। ये तो स्मॉल एच का मान हुआ। अब देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, यहाँ आंसर लिखिएगा आप, जो चीज़ माने उसे ही आंसर में लिखना है। तो देखिए आप क्या माने थे, ध्वज दंड की लंबाई स्मा एच मीटर, तो यहाँ पर लिखिएगा ध्वज दंड की लंबाई, ध्वज दंड की लंबाई, ध्वज दंड की लंबाई स्मॉल एच बराबर कितना होगा, सात दशमलव तीन दो मीटर, ठीक है। फिर इसके बाद बिंदु पी से, बिंदु पी से भवन की दूरी बराबर यक्स बराबर कितना आया था आपका, तो यक्स बराबर आया था सत्रह दशमलव तीन दो मीटर, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, जैसे बताएं इसी तरह आप पूरे सवाल को एक बार पुनः दिखा देते हैं। ये देखिए सवाल आप पूरा इसी तरह उतार लीजिए, सवाल को देख लीजिए, इस प्रकार से सवाल को तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे था आपका दोनों जो क्वेश्चन छः नंबर का है, इन दोनों प्रश्न में से कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न क्या है आपका पांचवा नंबर का, ठीक है। देखिए इस प्रश्न को भी आप सिंपल तरीका से लगाएंगे, बस लगाने का तरीका पता होना चाहिए, ठीक है। लगाने का तरीका पता है तो आप आसानी से लगा लेंगे। देखिए सवाल है, ये भी आपका बोर्ड के एग्जाम में ऐसे सवाल देगा तो ये भी छः नंबर का देगा। सिर्फ देखने में बड़ा है लेकिन बहुत सिंपल सा सवाल ये होता है। एक बर्तन में एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर और इसके ऊपरी जो खुला हुआ है सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर, यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक का जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है डाली जाती है, तो इसमें से भरे हुए पानी का एक चौथाई, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक चौथाई एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या आपको ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए पहले आप क्या करेंगे, पहले एक शंकु बनाएंगे, और शंकु कैसे बनाना, उल्टा बनाना है। यहाँ शब्द ध्यान दीजिए, उल्टा बनाना है। तो चलिए एक शंकु हम बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ से एक शंकु बनाते हैं, आप ध्यान दीजिएगा शंकु कैसे बनाएंगे। यहाँ पे हम शंकु एक बना लेते हैं, इस तरह करके बनाइएगा।
और देखिए फ्रेंड्स, एक चीज़ यहाँ पे बता देते हैं, आपको क्लियर कर देते हैं, यदि बोर्ड के एग्जाम में आप सवाल लगाइएगा लगाइएगा तो इन सभी सवालों को जो चित्र वाला रहेगा आप पेंसिल से लगाइएगा, पेंसिल से चित्र को बनाइएगा, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि ऊपर सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर, देखिए ऊपर जो सिरे का त्रिज्या दिया इस शंकु का, ये कितना दिया है, पाँच सेंटीमीटर है, तो ये पाँच सेंटीमीटर आप कर लीजिएगा, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। और इसकी ऊंचाई जो दिया है कितना दिया है, तो ऊंचाई का मतलब हुआ कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी ऊंचाई दिया है आपका, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक इसकी ऊंचाई दिया है आपका आठ मीटर, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा आठ मीटर, ठीक है, आठ मीटर लिख लिए। तक पानी से भरा, इसमें क्या है आपका पानी इस तरह भरा है, ठीक है, इस तरह क्या है आपका पानी भरा है इसमें पूरा, ठीक है, इस तरह ये पानी पूरा भरा है, ठीक, ये मान लीजिए इसमें पूरा पानी आपका भरा है, ठीक है। सिरे की त्रिज्या हो गई, यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक का जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, मतलब इसमें गोलियां डाला गया है, देखिए इस प्रकार से गोली होगा, इस तरह इसमें आप गोली डाल दिए हैं सवाल के अकॉर्डिंग जो सवाल कर रहा है, इस तरह इसमें गोली आ गया। तो पूछ रहा है कि गोली की त्रिज्या दिया है जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले डाला जाता है, इसमें से भरे हुए पानी के एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है, तो बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए जब संख्या ज्ञात करना है तो यहाँ मान लीजिएगा माना, ठीक है, जैसे बता रहे इस सवाल को इसी तरह लगाइएगा, माना गोलियों की संख्या जो होगा, गोलियों गोलियों की संख्या क्या मानेंगे, स्मॉल एन, यानी गोलियों की संख्या क्या होगा, स्मॉल एन होगा। अब देखिए यहाँ पे आपको दिया क्या है, ठीक है, इतना चीज मान लिए। अब यहाँ पे शंकु की त्रिज्या देखिए दिया है, तो यहाँ पे लिखिएगा शंकु की त्रिज्या, शंकु की त्रिज्या को आप किससे दिखा रहे हैं, चलिए स्मॉल are से दिखा रहे हैं, कितना दिया, पाँच मीटर दिया है। इसके अलावा शंकु की ऊंचाई कितना दिया है, तो लिखेंगे शंकु की ऊंचाई स्मॉल एच कितना दिया है, आठ मीटर, तो आठ मीटर कर लेंगे, ठीक है। अब शंकु का आयतन ज्ञात करते हैं। देखिए शंकु का आयतन, शंकु का आयतन का फार्मूला क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि शंकु का आयतन का फार्मूला होता है एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं, देखिए एक बटा के तीन गुणे पाई, पाई का मान यहाँ पे मत रखिएगा, ठीक है, बस इसी तरह पाई लिखिएगा, और गुणे आर के जगह कितना है, तो आर के जगह पे पाँच है तो पाँच है, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, और गुणे स्मॉल एच का मान आठ है तो आठ कर लीजिए। इसको हल कीजिए, देखिए एक बटा के तीन गुणे पाई गुणे पाँच के स्क्वायर करेंगे पच्चीस हो जाएगा और गुणे आठ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे गुणा कर लीजिए, पच्चीस का आठ में करेंगे तो पच्चीस आठ है, दो सौ, दो सौ का एक में करेंगे दो सौ हो जाएगा ये, और पाई के करेंगे तो पाई हो जाएगा बटा के तीन हो जाएगा। ये मीटर में दिया है तो मीटर का क्यू हो जाएगा, ठीक है। तो शंकु का आयतन तो आपका आ गया कि एक सौ दो सौ बटा दो सौ बटा पाई अपान तीन मीटर क्यू हो गया। अब यहाँ पे एक गोली जो दिया है इसका आयतन ज्ञात करते हैं। यहाँ पे सवाल में देखिए कि गोली का त्रिज्या दिया है, गोली का त्रिज्या दिया है, त्रिज्या जो दिया है आर वन दिया है। चलिए देखिए यहाँ पे आर माने तो इसको आर वन मान लेते हैं। और गोली की त्रिज्या सवाल में कितना दिया है तो आप गोली की त्रिज्या को दिखा देते हैं कितना दिया है, जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या है। यहाँ पे रखिएगा जीरो दशमलव पाँच मीटर में है तो मीटर कर लीजिएगा, ठीक है। मीटर दिया ना, एक बार देख लीजिए आप, सेंटीमीटर में दिया है, यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। हर जगह मात्रक जो लिखा है किसमें लिखा है, सेंटीमीटर में है ना, तो ये जितने भी आप लिखिएगा सेंटीमीटर में लिखिएगा ना। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान कर लीजिए, सेंटीमीटर और मीटर को यहाँ पे काट दीजिएगा। यहाँ पे भी आपको क्या करना है, सेंटीमीटर ही लिखना है, हर जगह सेंटीमीटर आप कर लीजिए फ्रेंड्स। थोड़ा सा लिखते समय मिस्टेक हुआ है, सेंटीमीटर। बस आपको मात्रक बदलना है, मात्रक को ध्यान से लिखिएगा, जो दिया रहेगा सवाल में वही लिखना रहता है। यहाँ पे सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का क्यूब कर लीजिएगा, सेंटीमीटर का क्यूब, तो यहाँ पे भी क्या होगा आपका सेंटीमीटर ही होगा, ठीक, हर जगह सेंटीमीटर रहेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, पहले यहाँ पे एक गोली भी इसमें डाला जा रहा है, तो पहले एक गोली का आयतन ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे एक गोली का आयतन। तो अब गोली के आयतन का फार्मूला क्या होता है, देखिए इसका फार्मूला जो होता है, ठीक है, चार बटा के तीन पाई आर वन का क्यू हो जाएगा। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं, देखिए चार बटा के तीन, पाई का मान मत रखिएगा, पाई इसी तरह रहने दीजिएगा। आर वन के जगह कितना दिया, जीरो दशमलव पाँच है ना, तो जीरो दशमलव पाँच का क्यू कर लीजिएगा, जीरो दशमलव पाँच का क्यू हो जाएगा ये, ठीक है। अब इसको हल कर लेते हैं, देखिए कैसे हल करेंगे, चार बटा के तीन गुणे पाई गुणे, अब इसको हल करेंगे, देखिए पाँच का क्यू करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, और दशमलव तीन अंक पे लगेगा तो दशमलव यही हो जाएगा, जीरो दशमलव एक दो पाँच का मतलब दशमलव पाँच का क्यू करेंगे तो इतना होगा। अब यहाँ से क्या करते हैं, दशमलव हटाते हैं, देखिए दशमलव हटेगा कैसे, पाई गुणे दशमलव तीन अंक पे लिखिएगा एक सौ पच्चीस, दशमलव का स्थान पे एक, दशमलव के बाद कितने अंक है, एक दो तीन, तीन गो अंक है, तीन को जीरो नीचे बढ़ा दीजिएगा, यहाँ से आपका दशमलव ये हट जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ये चीज़ हट गया तो बस इतना ही रहने दीजिए, फिर उसके बाद समझाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखिएगा प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है, यहाँ पे मतलब शंकु के आयतन को हम मान लेते हैं क्या, भी, और गोली के आयतन को क्या मान लेते हैं, भी वन, इसलिए त्रिज्या आर वन लिया तो भी वन मान लीजिए। सवाल में देखिए आपको क्या कह रहा है, सवाल एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए फिर सवाल समझ में आ जाएगा कि एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है और इसकी ऊपरी सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर या ऊपर तक पानी से पहले भरा हुआ था। ठीक है, अब इसमें कह रहा है कि जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर मीटर त्रिज्या वाला एक गोला डाला जाता है तो इसमें से भरे हुए पानी की एक चौथाई भाग क्या होता है, बस यही सवाल में समझना है, एक चौथाई भाग पानी बाहर निकल जाता है। देखिए जब ये चित्र है, इसमें जब गोली डालेंगे पूरा ऊपर तक शंकु पानी से भरा भरा है, तो इसमें यदि गोली की जितनी संख्या डालेंगे उतना ही पानी का आयतन क्या होगा, बाहर निकलता है। तो इसका मतलब एक चौथाई पानी बाहर निकल जा रहा है, तो शंकु का जो आयतन निकला है इसका एक चौथाई भाग कर देंगे तो गोली के आयतनों के इस आयतन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे जब प्रश्नानुसार लिखे हैं तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि गोली का आयतन मान लीजिए भी वन है और शंकु का आयतन क्या है आपका, भी है। यहाँ पे जो गोली का आयतन कितना दिया, देखिए चार बटा के तीन पाई गुणे एक सौ पच्चीस बटा के यहाँ पे सौ एक हज़ार है, ठीक है, एक हज़ार है बराबर। अब देखिए इसमें क्या होगा कि एक चौथाई पानी बाहर निकल रहा है और गोली की संख्या कितना है, एन है। तो हम एक गोली का आयतन निकाले हैं तो एक गोली का आयतन जितना रहेगा उसमें हम गोलियों का जो संख्या रहे उसका गुणा कर दें, यानी कि इसमें किसका गुणा करेंगे, स्मॉल एन से गुणा कर दें, यानी कि पूरे जो गोली उसमें डाला जाएगा उसका आयतन हो जाएगा और जितना पानी बाहर निकल रहा है, देखिए पानी जो आपका है पूरा भरा है दो सौ पाई बटा के तीन, तो यहाँ पर लिखेंगे दो सौ पाई बटा के तीन, लेकिन जितनी इसमें गोली डाला जा रहा है उसका एक चौथाई भाग पानी बाहर निकल जाता है, तो इसका एक चौथाई मतलब एक बटा चार से इसमें गुणा कर लेंगे। बस यही सवाल आपको समझना था, इसके बाद ये सवाल आपका हल हो जाएगा। यहाँ यन का मान ज्ञात करना तो यन बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे दो सौ पाई अपान कितना है, तीन है, ठीक है, और गुणे एक बटा के चार है। देखिए जब इसमें संख्या संख्या को पक्षांतर करेंगे तो ये सभी भिन्न पलट जाते हैं, यानी तीन चार बटा के तीन है तो इधर आके गुणा में तीन बटा के चार हो जाएगा, गुणे पाई है तो कितना हो जाएगा, एक बटा के पाई हो जाएगा, और गुणे ये एक हज़ार एक सौ पच्चीस बटा के एक हज़ार है तो पलटेगा भिन्न तो एक हज़ार ऊपर चला जाएगा, एक सौ पच्चीस नीचे आ जाएगा। अब इसी को हल कर ले, देखिए पाई से पाई आपका कट जाएगा, इसीलिए बोल रहे थे कि स्टार्टिंग में पाई का मान मत रखिएगा, ठीक है। अब देखिए इसको कटाइए, तीन से तीन आपका कट जाएगा, ठीक है, और यहाँ चार से कटाइए, देखिए चार कम चार, चार पाँच बीस हो जाएगा, मतलब यहाँ पे आपका चार का भाग देंगे तो ये पचास बार में कटेगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे चार से इससे कटाए, देखिए चार के चार, ये कटेगा आपका कितने बार में, चार दुना के आठ, ठीक है, और चार पाँच बीस, और यहाँ पे हो जाएगा शून्य, ठीक है। आपका यहाँ पे कितना बचा, देखिए एक सौ पच्चीस से कितने बार में कटेगा, दो बार में, एक सौ पच्चीस से दो सौ पचास दो बार में कटेगा। तो यन बराबर कितना हुआ आपका, यहाँ से पचास बचेगा, यहाँ से दो बचेगा, यन बराबर कितना होगा, पाँच दुना के दस, यानी सौ गोलियाँ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गोलियों की संख्या सौ।
आंसर आप लिख दीजिएगा लास्ट में, ठीक है, लाइन छोड़ के लिखिएगा, ठीक। आपको यहीं पे लिख के बता देते हैं। गोलियों की संख्या पूछा था तो गोलियों की संख्या यहाँ पे लिख लीजिए। यहाँ पे होगा गोलियों की संख्या, गोलियों की संख्या एन बराबर कितना आया है सौ, तो सौ लिख दीजिए। गोलियों की संख्या आप एक लाइन छोड़ के लिखिएगा ना, अब जगह थोड़ा कम था यही इसीलिए यहाँ पे लिख दिए है ना। तो आप जब पेपर में लिखिएगा तो इसके नीचे लिखिएगा, ठीक है। तो ये पूरे सवाल को एक बार देख लीजिए और इसे उतार लीजिए कैसे ये सवाल लगा है, आपके पेपर में आ सकता है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आप लगाइएगा। जब भी गोलियों की संख्या में पूछे तो इसी प्रकार जैसे समझाएं उसी तरह बोर्ड के एग्जाम में इस सवाल को लगा लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो आपके यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, ये छः नंबर का है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सवाल दिया है अथवा में आपको ऊपर वाला सवाल बताएं, ये भी सवाल भी जान जाइए कि दोनों में से कोई भी सवाल आपको मिल सकता है पेपर में। एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बेलन, बेलन के आकार की गर्दन है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा मापकर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन 345 वर्ग सेंटीमीटर है। जांच कीजिए कि उस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं, यह मानते हुए कि उपयुक्त मापन आंतरिक मापन है और पाई का मान आपको रखना है तीन दशमलव एक चार, ठीक है। पहले चलिए इसका चित्र बनाते हैं। देखिए क्या चित्र बनेगा कि यहाँ पे ध्यान से जब पढ़ेंगे तो चित्र आप आसानी से बना लेंगे। एक गोलाकार कांच के बर्तन के एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसका लंबाई आठ सेंटीमीटर और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास, यानी इस प्रकार से चित्र बनेगा। आप चित्र यदि बना लेंगे तो सवाल आप सिंपल तरीका से हल कर लेंगे। देखिए पहले देखिए ऊपर क्या है आपका बेलन है, तो इस प्रकार से क्या करेंगे बेलन के आकार का बनाएंगे और नीचे का भाग क्या है आपका गोलाकार है, मतलब इस प्रकार से है, ठीक है। आप चित्र थोड़ा सही से बनाइएगा, गोलाकार है इस प्रकार से, ठीक है। तो ऊपर ये बेलन है तो ये इस प्रकार से आपका होगा। अब देखिए यहाँ पे जो चीज़ दिया है उसको बनाते हैं। एक गोलाकार कांच के बर्तन में एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसका लंबाई आठ, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी लंबाई दिया है कितना, मतलब लंबाई देने का मतलब ऊंचाई दिया है, एच का मान दिया है आठ सेंटीमीटर। देखिए मात्रक लिखते समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि सेंटीमीटर दिया है कि मीटर दिया है। फिर इसका व्यास दिया है, व्यास का मतलब होता है कि पूरा ये सिरा दिया है, यहाँ पे कितना दिया है दो सेंटीमीटर दिया है। तो चलिए पहले इतने भाग को हल करते हैं, इतने भाग को यहाँ पे दिया है। देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा कि बेलन ना, बेलन का व्यास बेलन का व्यास दिया है दो सेंटीमीटर, तो त्रिज्या ज्ञात करते हैं। तो त्रिज्या इसका क्या हो जाएगा, त्रिज्या हमें सब पता है कि व्यास का आधा, तो दो बटा के दो कर लीजिए, कितना हो जाएगा, एक सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, बेलन का व्यास, बेलन की ऊंचाई कितना दिया है, तो बेलन की ऊंचाई जो दिया है, बेलन का ऊंचाई, ठीक है, कितना है आपका आठ सेंटीमीटर है, तो ये आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है कि बेलन का पहले आयतन ज्ञात करते हैं, इसलिए कि देखिए इसमें आयतन पूछा है आपसे, देख लीजिए जहाँ भी देखिए आयतन के बारे में बात किया है तो आयतन निकालेंगे। तो बेलन का आयतन क्या हो जाएगा, तो बेलन का आयतन, आयतन जो होगा आपका, तो बेलन का आयतन का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। बस यहाँ पे मान रख लीजिए, और यहाँ पे पाई का मान दिया है तीन दशमलव एक चार, तो आपको रखना पड़ेगा। तो चलिए पहले इसको हल करते हैं, फिर इसके बाद देखते हैं कि कितना आता है। तो यहाँ पे पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखना है, तो एक चार रख लीजिए, गुणे आर का मान कितना है एक, तो एक का स्क्वायर कर लीजिए, गुणे आठ है तो आठ कर लीजिए। अब इसको हल कीजिए, देखिए तीन दशमलव एक चार, एक का स्क्वायर करेंगे एक गुणे आठ, अब गुणा कर लीजिए, देखिए आठ का गुणा एक में करेंगे तो आठ ही होगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए आप मान रख लीजिए। ठीक है, तो देखिए आठ चौको कितना हो जाएगा बत्तीस, तीन आठ के आठ तीन ग्यारह, ठीक है, आठ त्रिके चौबीस से पच्चीस, पच्चीस, दो अंक पे दशमलव, दो अंक पे दशमलव हो जाएगा, ये सेंटीमीटर क्यूब में आ जाएगा। आयतन का मात्रक जो होता है सेंटीमीटर क्यूब होता है। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे सवाल पे ध्यान दीजिएगा आप। अब देखिए ये तो ऊपर का बेलन के आकार का भाग का निकल गया है, अब नीचे वाला भाग का देखिए अब क्या कर रहा है, जबकि जो गोलाकार, यहाँ पे गोलाकार भाग का व्यास दिया है आठ दशमलव पाँच, व्यास देने का मतलब ये दोनों से यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा कितना दिया है आपका आठ दशमलव पाँच दिया, ये व्यास दिया आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखिए पहले गोलाकार, गोलाकार भाग का व्यास, व्यास कितना दिया आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, अब इतना हुआ तो पहले त्रिज्या ज्ञात कीजिए, त्रिज्या क्या हो जाएगा, व्यास का हमेशा आधा होगा, अभी समझाए आपको, तो आठ दशमलव पाँच का आधा कर लीजिए, कितना हो जाएगा दो चौको आठ दशमलव दो दूना का चार, दो पाँच दस, यानी इतना सेंटीमीटर इसका क्या हो जाएगा त्रिज्या हो जाएगा। अब देखिए गोलाकार भाग का आयतन निकालते हैं, गोलाकार भाग का आयतन, आयतन, ठीक है, चलिए बेलन के आयतन को हम we one दिखा देते हैं कि ये we one है। ठीक है, और गोलाकार भाग के आयतन को हम we to दिखा देते हैं। तो गोले का आयतन अभी आपको बताया था क्या होता है, चार बटा के तीन पाई आर क्यू होता है। ठीक है, अब यहाँ पर रखिए मान और इसको हल कीजिए, चलिए रख लेते हैं। देखिए चार बटा के तीन ठीक है, आपका चार बटा तीन हुआ। पाई का मान कितना है, तीन दशमलव एक चार रखना, तीन दशमलव एक चार रख लीजिए। और गुणे आर का, आर का, आर के जगह कितना, चार दशमलव दो पाँच है, इसका क्यूब कर लीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे मान रख के हल करते थोड़ा सा इधर लिख लेते हैं, इसलिए कि इसका क्यूब करेंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ी संख्या आएगा। यहाँ पे होगा चार बटा के तीन गुणे तीन दशमलव एक चार और गुणे चार दशमलव दो पाँच का क्यू आप लोग कीजिएगा तो आपका होगा क्यू करने के बाद छिहत्तर दशमलव सात छः पाँच छः दो पाँच। देखिए इसका क्यू करके हम पहले से यहाँ पे रखे हैं, इसलिए इसका क्यू आप लोग बैठ के तीन बार इसका गुणा कर लीजिएगा। अब देखिए आपको क्या करना है कि पहले ये अंश में जितनी भी संख्या है इसका गुणा कीजिए आप। देखिए अंश में गुणा करने के बाद टोटल कितना आ रहा है, देखिए यहाँ पे चार और तीन दशमलव एक चार और छिहत्तर दशमलव सात छः पाँच छः दो पाँच के यदि आप गुणा करते हैं ना, तो गुणा करने के बाद जो आपको मिलेगा वो मिलेगा नौ सौ चौंसठ दशमलव सत्रह सैंतीस अड़तीस। ठीक है, इतना मिलेगा। और यहाँ में तीन है तो तीन है। ठीक है, अब तीन का भाग दे दीजिए, दे दीजिए तो देखिए तितली के नौ हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे तीन दूना के छः होगा, तीन एक तीन दशमलव लग जाएगा, इसके आगे भाग दीजिएगा तो आएगा तीन नौ एक दो चार छः। ठीक है, देखिए दशमलव इतना अंक तक इसलिए लिया जा रहा है कि आपको लगभग में मान ज्ञात करके बताना है कि ये सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये आपका आया we to. ठीक है, ये किसका मान आया, गोले का आयतन we to आ गया। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि आपको सवाल में बताते हैं फिर से कि एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि बर्तन का आयतन कितना है, 345 है। तो आप पहले बर्तन का आयतन ज्ञात करेंगे, मतलब इस ऊपर वाले भाग का आयतन और नीचे गोले के भाग के आयतन को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे बर्तन का आयतन, क्या लिखेंगे, बर्तन का आयतन। बर्तन का आयतन जो होगा V one plus V two होगा। ठीक है, और यहाँ पे लिखिए we one का मान कितना दिया है, तो we one का मान आया पच्चीस दशमलव एक दो, तो यहाँ पे लिखिएगा पच्चीस दशमलव एक दो प्लस we to का मान कितना आया है, तीन सौ इक्कीस दशमलव उनतालीस बारह छियालीस। अब चलिए जोड़ लेते हैं, तो चलिए जोड़ लेते हैं। तो जब जोड़ेंगे तो देखिए आपके जोड़ने के बाद कितना आएगा, चलिए जोड़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे छः हो जाएगा, चार होगा, दो होगा, एक होगा। देखिए नौ दो कितना हो जाएगा, ग्यारह तीन एक चार एक पाँच हो जाएगा, दशमलव पाँच एक कितना हो जाएगा छः, और दो दो चार तीन, यानी तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक एक दो चार छः इतना आएगा। और देखिए लड़के ने जो आयतन निकाला था, देखिए किसमें आएगा आपका, सेंटीमीटर क्यूब आएगा। तो यहाँ पे मात्रक लिखना मत भूलिएगा आप लोग, सेंटीमीटर क्यूब आएगा।
यानी जो आपने आयतन निकाला तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक एक दो चार छः आया है, जबकि जो लड़के ने यहाँ पे निकाला है कितना है तीन सौ पैंतालीस, तो गलत है कि नहीं? तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चे द्वारा ज्ञात किया गया आयतन क्या है आपका गलत है। तो यहाँ पे लिखिएगा आप लोग आंसर में कि बच्चे द्वारा, ठीक है, यहाँ पे लिखिए बच्चे द्वारा, बच्चे द्वारा ज्ञात किया गया, किया गया आयतन, आयतन कितना आयतन ज्ञात किया है 345 है ना, तो यहाँ पे 345 लिखिएगा। बच्चे द्वारा ज्ञात किया गया आयतन 345 सेंटीमीटर क्यूब गलत है, गलत है। सही उत्तर जो होगा आपका कितना होगा, सही उत्तर जो होगा तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक एक दो चार छः सेंटीमीटर क्यूब होगा। तो इस तरह आपको क्या करना था कि इसका आंसर आपको ज्ञात करना था, ठीक है। तो देख लीजिए आप पूरे सवाल को एक बार देख लीजिए, इस सवाल को कैसे लगाया गया है, पूरे सवाल को आप ध्यान दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो यूपी बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर जारी किया गया था, इसका ये लास्ट क्वेश्चन था। जितने भी प्रश्न यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गए सभी प्रश्न आप सभी को करा चुके हैं। ये सभी प्रश्न आप एक दो बार जरूर रिवीजन कर लीजिएगा। आपको जिस सवाल पे बोले हैं कि ये सवाल इंपॉर्टेंट है, उस सवाल को तो आप एक दो बार जरूर देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।